हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से adda247 आपके यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। नया साल, नए साल का पहला वीकली एमसीक्यू और मेरे दोस्त बेहतरीन शुरुआत, समय के साथ नहीं बस हाँ कंटेंट के साथ बेहतरीन शुरुआत हम लोगों की होने जा रही है। Bank, SSC, Railway, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जहां पर वन लाइनर आता हो, वन डे एग्जाम हो मेरे भाई, कहीं पर भी डिटेल्ड में आता हो, डिस्क्रिप्टिव आता हो, कॉम्प्लिकेटेड से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस आते हो या फिर मेरे दोस्त स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आते हो, उन सभी के लिए सेशन रामबाण होने जा रहा है, सुपर सेशन होने जा रहा है। प्लीज आप मेरे दोस्त आखिरी तक जुड़े रहिएगा। थोड़ा लेट हुआ एक्चुअल में, I am a completely bed ridden और ये कल शाम से मेरे साथ थोड़ा दिक्कत ज़्यादा हो गई, इतना ज़्यादा पेन मेरे उठा क्योंकि ऑलरेडी आपको पता ही है जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं कि मेरे को स्लिप डिस्क की दिक्कत हुई है और उस वजह से मतलब काफ़ी टाइम से चीज़ें बेहतर हो रही थी, हो रही थी, हो रही थी, बट कल ऑल ऑफ सडन इतना पेन शुरू हुआ कि मतलब उठा ही नहीं गया। और कमिटमेंट किया था कि नहीं सेशन लेना है तो कमिटमेंट तो पूरा करना है, बट थोड़ा सा देर से हूँ मेरे दोस्त, आधा पौना घंटा देर से हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। बट हाँ, आपको कंटेंट वाइज ना चीज़ें बेहतर मिलेंगी। अब आप कहोगे सर बेहतर कैसे मिलेंगी, जिन्होंने पढ़ लिया है पहले से वीकली उनको कैसे बेहतर मिलेगा? सबको बेहतर मिलेगा। रिवीजन सेशन होगा एक तरीके से, पूरा कंप्लीट डिटेल्ड सेशन होगा। और हाँ, 16 एमसीक्यू ऐसे हैं जो आपने 1 से लेकर 6 जनवरी तक पढ़े ही नहीं है। क्या बात कर रहे हो सर? बिल्कुल 16 एमसीक्यू। अब 16 एमसीक्यू मतलब एक तरीके से 16 न्यूज ऐसी हैं जो 1 से 6 जनवरी के बीच में रही हैं और जो मैंने मेरे दोस्त कवर न्यूज में नहीं करी थी बट वो एमसीक्यूज में कवर करूंगा। ओके, बस आप लोगों से गुजारिश रहेगी, please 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 video के आखिरी तक बने रहिएगा। इस बात की गारंटी है मैं अपना 200% दूंगा और अगर सेशन में मजा ना आए और कंटेंट अच्छा ना लगे, आप मेरे दोस्त वीडियो कंप्लीट होने के बाद जो चाहे जैसा चाहे वैसा लिख सकते हैं, लेकिन हाँ मजा आएगा, ठीक है, 200% आएगा। शुरुआत करते हैं। बाकी आप लोगों ने अगर अभी तक महापैक में एडमिशन नहीं लिया है तो आप मेरे दोस्त महापैक में एडमिशन ले सकते हैं, हमारे किसी भी पेड बैच में एडमिशन ले सकते हैं। उसके लिए आप मेरा ये कोड यूज कर सकते हैं Y168। Okay, Y168 code पे आपको 78% डिस्काउंट मिलता है। अभी तो आपको 77 दिख रहा होगा, लेकिन आप अगर एप्लीकेशन पे जाएंगे तो एप्लीकेशन पे आपको मेरे दोस्त कोड के साथ कॉइन और सेलेक्ट करने होते हैं एक्स्ट्रा 1% डिस्काउंट के लिए। ओके, बाकी अभी भी डबल वैलिडिटी चल रही है Bank Maha Pack के ऊपर। Bank Mahapack 6+6 month and 12+12 month, किसी भी महापैक में एडमिशन ले लो।
एंड में डिटेल में एक्सप्लेन भी कर दूंगा सारी चीजें। मेरा फाउंडेशन बैच भी शुरू हो चुका है, उसके बारे में भी डिटेल में डिस्कस कर देंगे, करेंगे एंड में। ओके, अभी फ्लो बनाते कंटेंट के साथ। डीआरडीओ ने अपना फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया था। हाँ सर पता है, डीआरडीओ ने अपना फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया। एनी आइडिया कब मेरे दोस्त डीआरडीओ ने अपना फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया? सर ये किया था फर्स्ट ऑफ जनवरी को। ओके, 1 जनवरी को डीआरडीओ ने अपना फाउंडेशन डे मनाया था। सवाल उठता है कि सर ये कौन सा फाउंडेशन डे था? सिक्सटी सिक्स्थ, छियासठवां फाउंडेशन डे रहा था। Okay, sixty six foundation day. DRDO की स्थापना कब हुई? 1958 में, 1958 में। 1958 में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी मेरे दोस्त। एक सेकंड, हाँ चलो अब सही है। डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुई थी, न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है और समीर वी कमत इसके चेयरमैन है। ओके, अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट, रिलायंस पावर की बात करते हैं। रिलायंस पावर ने कहा है कि भाई मैं तो 1200 मेगावाट का एक कलई टू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, ठीक है, जो कि अरुणाचल प्रदेश में लोहित रिवर पे है। ओके, इसको बेच रहा हूं, खरीद लो खरीद लो खरीद लो। तो बेटा टीएचडीसी आ गया, मुझे दे दो मुझे दे दो मुझे दे दो। तो टीएचडीसी कह रहा है कि कितना दूं, तो रिलायंस कह रहा है जितना तेरा मन करे। तो टीएचडीसी ने यहां पर 128 करोड़ रुपए इसको दे दिए हैं। सिंपल शब्दों में रिलायंस पावर ने अरुणाचल प्रदेश में लोहित नदी बेसिन पर स्थित अपनी 1200 मेगावाट की कलई टू जलविद्युत परियोजना को टीएचडीसी इंडिया को 128 करोड़ रुपए में बेच दिया है। ओके, अब रिलायंस पावर ने ये जो एग्रीमेंट किया था वो सारा मैंने यहाँ डिटेल में लिख दिया है, वही बात जो यहां लिखी हुई है वही बात यहां पर लिखी हुई है। ओके, कलई टू जो ये है ना, ये खरीदा गया है, ये कलई पावर लिमिटेड नहीं है, ये कंपनी की सब्सिडरी है, सहायक है। और टीएचडीसी इंडिया लिमिटेड, इन दोनों के बीच में एग्रीमेंट 30 दिसंबर को ही हो गया था, मतलब 30 दिसंबर को समझौता हुआ, उसके बाद चटपट चटपट मेरे दोस्त खरीदना और बेचना भी हो गया। ओके, टीएचडीसी इंडिया लिमिटेड इसको पहले Tehri hydro electric corporation limited के नाम से जानते थे, Tehri hydro development corporation limited. 1988 में ये बना था, 1988 में। ओके, उत्तराखंड के ऋषिकेश में इसका हेडक्वार्टर है। आर के विश्नोई की बात करें तो दोस्त इसके चेयरमैन एमडी है, सीएमडी है। Next, who has assumed charge as the MD and CEO of Kotak Mahindra Bank for three year? Kotak Mahindra bank के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में तीन साल के लिए कार्यभार किसने संभाला है? मेरे भाई आंसर बनता है यहां पर अशोक बसवानी ने। ओके, अशोक बसवानी, ध्यान से सुनिएगा, तीन साल के लिए अपॉइंट किए गए। इस बार ना क्वेश्चन एग्जाम में यह आया था कि कितने साल के लिए अपॉइंट किए गए, तो कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी एंड सीईओ ने कार्यभार संभाल लिया एक जनवरी से तीन साल के लिए। इन्होंने दीपक गुप्ता को रिप्लेस किया। दीपक गुप्ता असल में इंटरिम एमडी एंड सीईओ बने थे। कब बने थे? कोटक, जो उदय कोटक नहीं, उदय कोटक साहब जो कि फाउंडर है बैंक के, उन्होंने अपना पद छोड़ दिया। अब उन्होंने पद छोड़ा तो दीपक गुप्ता को उनकी जगह बैठाया गया। अब दीपक गुप्ता दिसंबर इकतीस 2023 तक बने हुए थे, उनकी जगह अब अशोक बसवानी को एमडी एंड सीईओ बना दिया गया बैंक का। Okay done. Kotak Mahindra bank उन्नीस सौ पिचासी में बना था, महाराष्ट्र के मुंबई में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है।
पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन की बात करते हैं, इसने रविंद्र कुमार त्यागी है, इसको अपना सीएमडी बनाया, चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर। अब सवाल उठता है कि ये मेरे दोस्त किसको रिप्लेस करेंगे, तो इन्होंने रिप्लेस किया श्रीकांत कांदी कुप्पा को। मतलब श्रीकांत कांदी कुप्पा की जगह पे पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन के नए सीएमडी का नाम क्या है? Ravindra Kumar Tyagi. Okay, Ravindra Kumar Tyagi. Which country's president Felix Tshisekedi has been re-elected for second term? किस देश के राष्ट्रपति फेलिक्स त्सिसेकेदी को दूसरे कार्यकाल के लिए फिर से चुना गया? ओके, तो ये चुना गया डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के ये राष्ट्रपति हैं, इनको दूसरे टर्म के लिए चुन लिया गया। अब ये अपना प्यारा भारत है मेरे दोस्त, ठीक है। अब इसके रिस्पेक्ट में आप देखेंगे तो ये आपको डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो दिख जाएगा। ओके, अब ये जो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है, इसकी कैपिटल है किंशासा। करेंसी यहां पर फ्रैंक चलती है, मुद्रा जो चलती है बेटा वो फ्रैंक चलती है। डेनमार्क की क्वीन का नाम है Margrethe two. Okay, Margrethe two. इन्होंने कहा है कि मैं अब अपनी गद्दी छोड़ रही हूं, मैंने बहुत समय तक शासन कर लिया, अब मुझे गद्दी वद्दी पे बैठने का नहीं है इतना शौक, अब मेरे को अपने बेटे को ये गद्दी दे दे रही हूं। ओके, तो मिर्जापुर की गद्दी भी बेटे को गई और डेनमार्क की गद्दी भी मेरे भाई बेटे को गई। ओके, तो डेनमार्क की रानी मार्गरेट द्वितीय राजगद्दी छोड़ेंगी, इन्होंने अनाउंस कर दिया। डेनमार्क की राजधानी क्या है sir? Copenhagen. Okay, capital Copenhagen है डेनमार्क की। इन्होंने कहा है कि भैया मैं अपने बेटे को ये गद्दी देने जा रही हूं, प्रिंस का नाम है फ्रेडरिक। ओके, फ्रेडरिक। डेनमार्क की जो राजधानी कोपेनहेगन, करेंसी क्रोन है, और मैटे फ्रेडरिक्सन ये मेरे दोस्त इसके प्राइम मिनिस्टर है, मैटे फ्रेडरिक्सन। ओके, अब आप अपने प्यारे भारत को देखिए और उसके रिस्पेक्ट में डेनमार्क को देखिए मेरे भाई। ये चलिए डेनमार्क, आज मैं आपको डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो भी घुमा दिया, डेनमार्क भी घुमा दिया लेटे लेटे मेरे भाई। Next, 58th All India Annual Conference of Director General and Inspector General of Police held in which city? तो बेटा राजस्थान के जयपुर में जो 58th ऑल इंडिया एनुअल कॉन्फ्रेंस रही है डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की, इसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अटेंड किया था। यह भी याद रखना, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जो अपने, इन्होंने इसको अटेंड किया था, राजस्थान के जयपुर में ये रही थी। ओके, इंडिया का जो goods and service tax revenue collection है, मतलब जो जीएसटी कलेक्शन है, दिसंबर 2023 में 1,64,800 करोड़ रुपए रहा था। चलो सर ये तो बहुत बढ़िया पॉइंट है, 1,64,800 करोड़ रुपए जीएसटी कलेक्शन रहा। मेरे भाई सवाल बहुत सिंपल सा है कि जीएसटी का जो टोटल, मतलब जीएसटी कब से हमारे देश में लागू हुआ था? सर 1 जुलाई से। भाई जुलाई वुलाई नहीं बताओ मेरे को, ये बताओ किस साल से लागू हुआ था, किस साल से लागू हुआ था बेटा, साल बताइए। देखिए कितने लोग पकड़ पाते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। थोड़ा सेशन को शेयर वेयर कर दो मेरे भाई। आंसर बनता 2017, ओके 2017। अब देखो वैसे तो मैं इसकी पूरी लिस्ट आप लोगों को दे दूंगा कि जीएसटी कलेक्शन कितना कितना रहा था किस किस महीने में, लेकिन जो हाईएस्ट जीएसटी कलेक्शन रहा था वो अप्रैल महीने में रहा था। ये था 1,87,035 करोड़ रुपए। ओके, अप्रैल महीना मतलब जब से इंप्लीमेंट हुआ है सबसे ज्यादा इसी महीने में रहा था। ओके, 1,87,035 करोड़ रुपए। बात समझ में आ रही है?
बात क्लियर हो रही है? सर सेकंड हाईएस्ट किस महीने में रहा था? सेकंड हाईएस्ट अक्टूबर महीने में रहा था, अक्टूबर महीने में, अक्टूबर महीने था एक लाख बहत्तर हजार तेईस करोड़ रुपए। ओके, एक लाख बहत्तर हजार तेईस करोड़ रुपए, डन। तो इंडिया का जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन एक लाख चौसठ हजार आठ सौ करोड़ रुपए था दिसंबर 2023 में, और अगर दिसंबर 2022 से कंपैरिजन करते हैं एक लाख उनचास हजार पांच सौ सात था दिसंबर 2022 में। ओके, उसके कंपैरिजन में आप देखेंगे तो यहां पर आपको ग्रोथ देखने को मिली है 10.3% की। ओके, ये प्रिय वाली लाइन काट दो, इससे कम कंफ्यूजन ही होगा। पिछले महीने में 15.3% की ग्रोथ थी नवंबर में, दिसंबर महीने में ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की बात करते हैं तो 10.3% की ग्रोथ यहां पर देखने को मिली थी। ओके, तीन महीने के न्यूनतम स्तर पर थी, थ्री मंथ लो। तो दिसंबर सेवेंथ मंथ था फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस का, जहां पर जीएसटी कलेक्शन 1.6 लाख करोड़ से क्रॉस कर गया था। नवंबर का जीएसटी कलेक्शन था एक लाख सड़सठ हजार नौ सौ उनतीस करोड़ रुपए, एक लाख सड़सठ हजार नौ सौ उनतीस करोड़। किस शहर में डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह साहब ने संविद गुरुकुलम गर्ल सैनिक स्कूल देश का पहला ऑल गर्ल सैनिक स्कूल इनॉग्रेट किया था? मतलब जो अपने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह साहब ने किस शहर में पहले पूर्ण लड़कियों वाले सैनिक स्कूल संविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया? तो ये किया था उत्तर प्रदेश के मथुरा में, वृंदावन में, उत्तर प्रदेश मथुरा वृंदावन। असल में अकेले इन्होंने नहीं किया था, इनके साथ एक और व्यक्ति थे, वो थे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। ओके, तो डिफेंस मिनिस्टर और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ साहब, इन्होंने उत्तर प्रदेश के मथुरा में वृंदावन में फर्स्ट ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया था। ओके, बस इतना याद रखना है। यूपीआई की बात करते हैं, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। आज छोटे से छोटा ट्रांजैक्शन आप लोग मेरे दोस्त इसी से करते हो। असल में यूपीआई जो ट्रांजैक्शन रहे थे दिसंबर में कितने रहे थे, यही मेरा सवाल है मेरे भाई, कितने अमाउंट के रहे थे, कितने अमाउंट के टोटल ट्रांजैक्शन तो 1250 करोड़ रहे थे। मतलब नंबर्स में बात करें तो 1250 करोड़ ट्रांजैक्शन हुए, और अगर वैल्यू में बात करें तो ये थी 18.23 लाख करोड़, 18.23 लाख करोड़। ये वाला डेटा आपको याद रखना है, 18.23 लाख करोड़ ये ट्रांजैक्शन हुए थे, 1250 करोड़ ट्रांजैक्शन इतने रुपए के हुए थे। ओके, 18.23 लाख करोड़ के रहे थे। Done, clear. फाइनेंस मिनिस्ट्री ने भी कहा है कि जो इलेक्ट्रल बॉन्ड है, इलेक्ट्रल बॉन्ड, इसको बेचना वो शुरू कर देंगे, और कर दिया मेरे दोस्त, अप्रूव भी कर दिया। 2 जनवरी से लेकर 11 जनवरी के लिए इलेक्ट्रल बॉन्ड की बेचने की विंडो ओपन हो चुकी है। अब सवाल उठता है कि भाई ये जो इलेक्ट्रल बॉन्ड शुरू हुआ था, सबसे पहले 2018 में बेचना शुरू किया गया था पहली दफा, और आज हम लोग 2024 में बैठे हैं, तो नंबर कौन सा है? ये तीसवां नंबर है मेरे भाई। ओके, तीसवां नंबर। तो वित्त मंत्रालय ने चुनावी बॉन्ड की तीसवीं किश्त जारी करने को मंजूरी दे दी है, जो 2 जनवरी 2024 को बिक्री के लिए खोली गई है, 2 जनवरी 2024 को। ओके, अब आप कहोगे सर इलेक्ट्रल बॉन्ड होता क्या है, तो आपको बस यूट्यूब पे जाना है, सर्च करना है electoral bond by Ashish Gautam. भाई समझ में आ रहा है?
क्या आपको सर्च करना है electoral bond by ashish Gautam, आपको यूट्यूब पे वीडियो मिलेगा, पूरा वीडियो देख लेना और उसके बाद आपकी चीजें समझ में आने लगेंगी। ओके क्लियर। पहली दफा इलेक्ट्रल बॉन्ड जो बेचा गया था 2018 में, 2018 में पहली दफा बेचा गया था। सिर्फ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ही है जिसको ऑथोराइज किया गया है, मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ही है जो इलेक्ट्रल बॉन्ड को इशू कर सकता है और इनकैश कर सकता है, और इसकी 29 जो ब्रांच है, ऑथोराइज्ड ब्रांच है, उनके माध्यम से ही बेचा जा सकता है। और 2 जनवरी से लेकर मेरे दोस्त 11 जनवरी तक के लिए विंडो ओपन है। आप चाहते हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन देना तो मेरे दोस्त इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीद सकते हैं इस डेट तक। मुद्रा की बात करते हैं, एक योजना है जिसका नाम है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। अब प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में तीन प्रकार के लोन मिलते हैं, शिशु, किशोर, तरुण, मतलब तीन कैटेगरी है, पचास हजार लोन, पांच लाख लोन और दस लाख लोन। अब यहां पर सवाल यह है कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत मुद्रा लोन तीसरे क्वार्टर 2023 तक कितना दिया गया? 16% की ग्रोथ रही है, मतलब 2023 की तीसरी तिमाही में मुद्रा ऋण में साल दर साल रिकॉर्ड 16% की वृद्धि देखी गई। मतलब यह है कि 22 दिसंबर 2023 तक मुद्रा योजना के तहत कितना लोन दिया गया था, तो लोन दिया गया था दो लाख निन्यानवे हजार चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए। ओके, सिंपल लिखा हुआ है, लगभग 3 लाख करोड़ रुपए दिसंबर 2023 तक मेरे दोस्त दिए गए, 16% की ग्रोथ देखने को मिली। ये कंपैरिजन कर रहे हैं 2022 से, कह रहे हैं कि 2022 का जो तीसरा क्वार्टर है उसी का कंपैरिजन कर रहे हैं 2023 के तीसरे क्वार्टर से, और कह रहे हैं 16% की ग्रोथ देखने को मिली है। दो लाख निन्यानवे हजार चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए 22 दिसंबर 2023 तक दिए गए थे। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में भी 22 दिसंबर तक का डेटा है। और पिछले साल का अगर कंपैरिजन करोगे अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 22 में, ये 2023 साल हो गया, ये 2022 साल हो गया, इन दोनों का कंपैरिजन हो रहा है और 16% की ग्रोथ देखने को मिली थी। इसमें कहा गया कि 70% जो लोन दिया गया वो महिलाओं को दिया गया, जबकि 25% उसमें से दिया गया जो मेरे दोस्त छोटे-छोटे जो उद्यमी है, एंटरप्रेन्योर है, उनको ये लोन दिया गया था। Okay done. In which city Minister of Housing and Urban Affairs Hardeep Singh Puri inaugurated street National Street Food Festival? National Street Food Festival को कहां पर इनॉग्रेट किया गया बताइए, हरी अप गाइस। सर आपकी रोज सुबह current affairs क्लास लेता हूं, वो काफी है, मोर देन इनफ है भाई मेरे, मोर देन इनफ, ठीक है। बस देखना ना, आज तुम्हें 16 एमसीक्यू मिलेंगे ना। कहा ना 2024 साल जो है ना मेरे दोस्त 2023 से बहुत बेहतर होगा। जो 2023 की कमियां है ना सारी पूरी कर दूंगा मेरे दोस्त। पहला वीक देखिए तो सही, मैंने लगभग लगभग आपको 65 न्यूज के आसपास पढ़ाई है, ठीक है, 65 न्यूज पूरे वीक में, 65-70 न्यूज होंगी। उसके अलावा भी मेरे दोस्त आपको आज एमसीक्यूज मिलेंगे। इसका मतलब हो गया ना कि वो एक्स्ट्रा न्यूज कवर कर रहा हूं मैं, तो सारी न्यूज कवर की जाएंगी। नई दिल्ली वेन्यू रहा था नेशनल स्ट्रीट फूड फेस्टिवल का, राष्ट्रीय स्ट्रीट फूड फेस्टिवल का, हरदीप सिंह पुरी साहब के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। इस फेस्टिवल को National Association of Street Vendor of India के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था नई दिल्ली में। ओके, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है नई दिल्ली में, उसके द्वारा वहां पर N A S V I national association of street vendor of India के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था। ये जो फेडरेशन है उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनी थी, पटना में स्थित है, रजिस्टर्ड दो हज़ार तीन में हुई थी under the society registration act eighteen sixty। Okay, next देखिएगा मेरे भाई, Which of the following festival was organized at Jagannath Temple, Udhampur, Jammu Kashmir? Jammu Kashmir के उधमपुर में जगन्नाथ टेम्पल, वहां पर एक फेस्टिवल रहा, उस फेस्टिवल का नाम क्या है? गोले मेला। ओके, गोले मेला। असल में एक जगन्नाथ टेम्पल उड़ीसा के पुरी में स्थित है, एक जगन्नाथ टेम्पल उधमपुर में स्थित है। ओके, तो ये दो एंशिएंट टेम्पल हैं जो स्पेशली भगवान जगन्नाथ जो है, जगन्नाथ जी जो है उनको समर्पित है। ओके, तो जम्मू कश्मीर का ये पॉपुलर फेस्टिवल है गोले मेला, और इसको जगन्नाथ टेम्पल जो कि उधमपुर में वहां पर ऑर्गेनाइज किया गया था। Who will be the chairman of sixteenth finance commission? सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? यह सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? इनका नाम है बेटा अरविंद पनगरिया। ओके, अरविंद पनगरिया। असल में अरविंद पनगरिया साहब नीति आयोग के वाइस चेयरमैन रह चुके हैं पहले, यानी कि फॉर्मर, ठीक है, ये वाइस चेयरमैन रह चुके हैं। कोलंबिया यूनिवर्सिटी में ये प्रोफेसर हैं और इनको सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन का चेयरमैन बनाया गया। अकेले ये नहीं है जिनको अपॉइंटमेंट हुआ, कमीशन में सेक्रेटरी के तौर पर नाम याद रखना ऋत्विक रंजनम पांडे, ऋत्विक रंजनम पांडे ये अध्यक्ष हैं, मतलब ये सेक्रेटरी हैं, सचिव बनाए गए हैं फाइनेंस कमीशन के। ओके, आगे देखिएगा, जो फाइनेंस कमीशन है इसको कहा गया है कि भाई इकतीस दिसंबर, इकतीस अक्टूबर, सॉरी not दिसंबर, इकतीस अक्टूबर दो हज़ार पच्चीस तक इसको अपनी रिपोर्ट देनी है, जिसमें कि पांच साल का पीरियड मेरे दोस्त कवर होगा। एक अप्रैल दो, एक अप्रैल दो हज़ार छब्बीस से पांच साल के लिए इसको अपनी एक रिपोर्ट देनी है। मतलब वित्त आयोग से अनुरोध किया गया है कि भाई तू एक अप्रैल दो हज़ार छब्बीस से जो शुरू होने वाली पांच साल की अवधि के लिए अपनी रिपोर्ट इकतीस अक्टूबर दो हज़ार पच्चीस तक उपलब्ध कराए। असल में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का आर्टिकल दो सौ इक्यासी इसकी बात करता है, ठीक है। मतलब सिंपल शब्दों में अनु, अनु, जो देखो ये पूछ लेता क्वेश्चन, ये बहुत बार पूछा भी गया गया है कि फाइनेंस कमीशन को स्टैब्लिश करने की पावर किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। तो president has established finance commission. Okay, constitution of India का कौन सा आर्टिकल है इसके लिए? दो सौ अस्सी एक, ये याद रखना। अब एग्जाम में क्वेश्चन यही आया था जो आपके सामने एक भाषा लंबी चौड़ी लिखी हुई है, पैराग्राफ लंबा चौड़ा लिखा है। इन्होंने ये पूछा था कि जो सेंट्रल है और केंद्र सरकार है, ओके, उनके बीच में जो टैक्स डिवॉल्यूशन है वो उसकी सजेशन कौन देता है? फाइनेंस कमीशन देता है। तो केंद्र और राज्य सरकारों के बीच जो कर हस्तांतरण है या फिर रेवेन्यू ऑगमेंटेशन है, राजस्व वृद्धि है, उसके उपायों का सुझाव देने का काम किसको है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी यानी कि फाइनेंस कमीशन का है। बात क्लियर हो गई। इसके अलावा ये क्या करता है? जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्टिविटी को लेकर पैसा देने की बात होती है, उसके अरेंजमेंट की बात होती है, उसको रिव्यू करने का काम भी फाइनेंस कमीशन का रहता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एग्जामिनर बेवकूफ नहीं है भाई, वो हम सबका बाप है मेरे दोस्त, उसको सब पता है। सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन चेयरमैन सब रट के आएंगे, सब रट के आएंगे सेक्रेटरी कौन है, सब रट के आएंगे कोलंबिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है, सबके सब रट के आएंगे कि ये फॉर्मर नीति आयोग वाइस चेयरमैन है। जो रट के नहीं आएंगे वो ये वाला पैराग्राफ है, यही वाला पैराग्राफ इस साल एग्जाम का क्वेश्चन बना था, ये तुम रट के जाना, तुम उसके बाप बन जाना, समझ गए मेरे दोस्त। तो प्रेसिडेंट ने फाइनेंस कमीशन को एस्टेब्लिश किया, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आर्टिकल 281, ये याद रखेंगे। पांच साल का पीरियड 1 अप्रैल 2026 तक से शुरू होगा। इसके लिए मेरे दोस्त 31 अक्टूबर 2025 तक उनको अपनी जो रिपोर्ट है वो तैयार करके देनी है। Done. FIH hockey 5S world cup will be held in which country? FIH hockey 5S विश्व कप किस देश में आयोजित किया जाएगा? किस देश में आयोजित किया जाएगा? सर ये रहेगा मस्कट के ओमान में। सोचो क्रिकेट खेलने के लिए 11 खिलाड़ी की जरूरत, हॉकी खेलने के लिए 11 खिलाड़ी की जरूरत। अब 11 की जगह मेरे दोस्त ये कह रहे हैं 5 खिलाड़ी के साथ हम लोग हॉकी खिलवाएंगे, और उस वर्ल्ड कप को नाम दे दिया इन्होंने FIH hockey 5S world cup. 5 ही खिलाड़ी खेलेंगे और पहली दफा ये वर्ल्ड कप ओमान के मस्कट में होने जा रहा है। अब भारत की तरफ से जो टीम जाएगी उसको कौन कप्तानी करेगा, उसकी मतलब उसका नेतृत्व कौन करेगा? तो ये अपने भाई और बहन है मेरे दोस्त, ये वर्ल्ड कप जिताने के लिए भारत को लेकर जा रहे हैं ओमान में और ये वापस आएंगे ओमान में जिताकर। ओके, तो FIH hockey 5S world cup Oman के मस्कट में उसकी राजधानी में रहेगा। जो महिला साइड रहेगी उसको लीड करेंगी रजनी, ओके, रजनी सिमरनजीत से, सॉरी रजनी एते मारपू, ओके। और जो मेन साइड होगी उसको हेड करेंगे सिमरनजीत सिंह, सिमरनजीत सिंह। क्लियर है? क्रिकेट में भी ऐसा होना चाहिए। हाँ बेटा, क्रिकेट में एक खिलाड़ी होना चाहिए, एक बैटिंग करे एक बॉलिंग करे, तो हर बॉल छोड़ते चलो मेरे दोस्त, चौका तो मिल ही जाएगा। ठीक है भाई, मजा आ गया, समझ में आ गया? हाँ जी सर। एफआईएच की बात कर लेते हैं, 1924 में बना था, स्विट्जरलैंड के लॉजन में इसका हेडक्वार्टर है। मोहम्मद तैयब इकरम जो कि मकाऊ के हैं वो इसके अध्यक्ष हैं। हॉकी इंडिया की बात करें 2009 में इसका फाउंडेशन हुआ था, न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। दिलीप टर्की, दिलीप टर्की इसके प्रेसिडेंट है। समझ में आ गया? हाँ जी सर, क्लियर हो गया। अब जरा देख लीजिए वेन्यू, जो मेन वर्ल्ड कप है जिसमें 11-11 खिलाड़ी खेलेंगे वो बेल्जियम में होने जा रहा है। बेल्जियम और नीदरलैंड होस्ट करेंगे, महिलाओं का भी और पुरुषों का भी। और जो मेरे दोस्त 5-5 खिलाड़ी वाला वर्ल्ड कप होगा जो कि 5S world cup होगा, उसमें महिला और पुरुषों का दोनों का ओमान के मस्कट में रहेगा, ओमान होस्ट करने जा रहा है। ओके, नेक्स्ट आसियान की बात करते हैं, association of South East Asian nation. ASEAN में कुल मिलाकर 10 देश हैं। ओके, 11वां प्रपोज किया गया है बट अभी 10 देश ही हैं। ओके, अब आसियान की बात कर ले तो इसका 2024 की अध्यक्षता इसके पास है, मतलब किसके पास है? लाओस के पास। मतलब लाओस आसियान समिट होस्ट करने जा रहा है 2024 में, तो उससे संबंधित मीटिंग भी कहां पर होंगी सर? लाओस में ही होंगी। तो जो आसियान के टूरिज्म फोरम की मीटिंग रही थी वो लाओस के विंतियाने में रही थी, ये इसकी राजधानी है, मतलब इसकी कैपिटल है। लाओस की करेंसी क्या है सर? लाओस की करेंसी है kip. Okay, Vientiane is a capital, currency kip. इसकी थीम जो है वो है quality and responsible tourism sustaining ASEAN future. Okay, गुणवत्ता और जिम्मेदार पर्यटन आसियान भविष्य को कायम रखना ये इसका विषय है। आसियान में 1967 में इसकी स्थापना हुई, इंडोनेशिया के जकार्ता में हेडक्वार्टर है। 2024 की अध्यक्षता लाओस के पास है, 10 देश इसके मेंबर हैं। सेक्रेटरी जनरल का नाम है काओ किम हुर्न, ये 15वें नंबर के हैं मेरे भाई, काओ किम हुर्न इसके अध्यक्ष हैं। ओके, मजा आ गया, समझ में आ गया। इसका पीडीएफ मिलेगा, घबराने की जरूरत नहीं है, कंप्लीट पीडीएफ मिलेगा।
Which state government decided to designated Indian Olympic KD Jadhav 98th birthday anniversary 15 January as a state sports day? Oh my God, state sports day 15 जनवरी किस स्टेट ने अनाउंस किया है और क्यों किया है? असल में केडी जाधव साहब जो हैं ये पहला ओलंपिक का इंडिविजुअल मेडल लेकर आए थे। वैसे तो मेडल आपको हॉकी में तो मिल ही रहे थे, लेकिन वो इंडिविजुअल मेडल नहीं था। पहला इंडिविजुअल मेडल केडी जाधव साहब लेकर आए थे। पूरा नाम इनका बनता है खासाबा दादा साहेब जाधव। इनकी 98th बर्थडे है इस साल 15 जनवरी 2024 और राज्य ने कहा है कि अब हर साल हम लोग 15 जनवरी को स्टेट स्पोर्ट्स डे मनाएंगे। किस स्टेट ने? महाराष्ट्र ने। ओके, तो केडी जाधव साहब का जन्म हुआ था सतारा डिस्ट्रिक्ट में। ये सतारा का एक छोटा सा गांव है गोलेश्वर गांव, वहां पर इनका जन्म हुआ था। ये इंडिपेंडेंट इंडिया के स्वतंत्र भारत के पहले खिलाड़ी हैं, पहले स्पोर्ट्स पर्सन है जिन्होंने की ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता था इंडिविजुअल तौर पे। ओके, इंडिविजुअल तौर पे 1952 का जो ओलंपिक था वो फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी में रहा था। ये रेसलर है, रेसलिंग से संबंधित है। इनको पॉकेट डायनामो के नाम से भी जानते हैं बेटा। किस नाम से? Pocket dynamo. Andrew Paul Saberton, okay, इनको अभी अपॉइंट किया गया assistant secretary general of UNFPA. He is from which country? Okay, Andrew Paul Saberton को यूएनएफपीए में नया सहायक महासचिव नियुक्त किया गया। वह किस देश से है सर? ये ब्रिटेन से है। ओके, कहां से बेटा? ब्रिटेन से। अब ये जो यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटरस साहब है, इन्होंने अनाउंसमेंट किया था कि भाई को हम ना अपॉइंट कर रहे हैं असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल। ओके, और इन्होंने सक्सीड किया है, मतलब किसका स्थान लिया है? तो इन पीटरसन जो डेनमार्क है, इनकी जगह पे इनको अपॉइंट किया गया। यूएनएफपीए क्या काम करती है? जो मैटरनल हेल्थ होती है या फिर रिप्रोडक्टिव यानी प्रजनन और जो मातृ स्वास्थ्य है विश्व भर में, उसको इंप्रूव करने का काम, कराने का काम यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड का है। इसकी स्थापना 1969 में हुई थी, 1969 में, और न्यूयॉर्क सिटी यूनाइटेड स्टेट इसका मुख्यालय है। ओके, यूएस के न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय स्थित है। डन। नेक्स्ट, यूएई ने अभी हाल फिलहाल भारत और यूएई के बीच में ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज रही थी, उसमें पार्टिसिपेट किया था राजस्थान के महाजन में। एक्सरसाइज का नाम क्या? मतलब यूएई ने राजस्थान के महाजन में भारत यूएई संयुक्त सैन्य अभ्यास के पहले संस्करण में भाग लिया। अभ्यास का नाम क्या है? अभ्यास का नाम है बेटा desert cyclone. Okay, desert cyclone. David Warner ने अनाउंसमेंट कर दिया है रिटायरमेंट का, ले लिया, ले लिया मेरे भाई, ले लिया। David Warner confirmed his retirement from international cricket, यानी ओडीआई और टेस्ट से रिटायरमेंट लिया उन्होंने अभी बस, ठीक है। He is from which country? He is from Australia. ये बेटा कहां से? ऑस्ट्रेलिया से। इनका जो लास्ट टेस्ट मैच रहा था, 112वां टेस्ट मैच रहा था, और वो फाइनल टेस्ट रहा था पाकिस्तान के अगेंस्ट में। इसको हरा भी दिया मेरे भाई, ठीक है, इसको धो दिया ढंग से, पाकिस्तान की ऐसी की तैसी कर दी मेरे भाई, ठीक है, ढंग से निचोड़ दिया उसको। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पे ये रहा था, <clears throat> सिडनी क्रिकेट ग्राउंड, ठीक है। नेक्स्ट, कुछ एक खिलाड़ी जिन्होंने अभी रिटायरमेंट लिया उनमें डीन एल्गर का नाम याद रखना, South Africa, Gurkeerat Maan Singh India, David Willey England, Meg के लेनिंग ये Australia, Asad Asad Shafiq Pakistan and Sunil Narine West Indies मेरे भाई। ओके देखो <coughs> ये बिट्रिस चैबेट है, इन्होंने वीमेन पांच किलोमीटर का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। असल में पांच किलोमीटर की रेस इनसे पहले किसी ने कम समय में पूरी कर रखी थी। चौदह मिनट उनतीस सेकंड में ये रिकॉर्ड था सैनबेरी टेफरी के नाम, ये इथोपिया की है। तो जो सैनबेरी टेफरी का चौदह मिनट उनतीस सेकंड का रिकॉर्ड है वो ब्रेक कर दिया बिट्रिस चैबेट ने चौदह मिनट तेरह सेकंड में, पांच किलोमीटर का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। सवाल बहुत सिंपल सा है कि बिट्रिस जो अपनी बहन है मेरे भाई, ये किस स्टेट से है? सॉरी ये किस स्टेट से नहीं है, कोई इंडिया की थोड़ी, ये किस देश से है? ये किस देश से है भैया? ये देश है केन्या, जिसकी कैपिटल है नायरोबी, करेंसी यहां पर शिलिंग चलती है। ओके, तो केन्या की बिट्रिस चैबेट ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है पांच किलोमीटर में। तेईस वर्षीय ने चौदह मिनट तेरह सेकंड में अपनी रेस पूरी कर ली थी और जो रिकॉर्ड था चौदह मिनट उनतीस सेकंड का सैनबेरी का इथोपिया की दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने बनाया था, इसको इन्होंने ब्रेक कर दिया। ओके, अब इसके अलावा इथोपिया की टाई जो है दूसरे नंबर पर रही थी चैबेट के बाद, और केन्या की लिलियन लिलियन ये तीसरे नंबर पर रही थी, रीड कर लेना। पुरुषों की रेस में स्विस डोमिनिक लोबालू, ओए होए नाम क्या, लोबालू, तेरह मिनट बारह सेकंड में इन्होंने पुरुषों की रेस को पूरा किया था। ठीक है भाई, अपनी बहन सर क्या दिक्कत है मेरे भाई, मान लेगा तो कोई दिक्कत हो जाएगी। What is the name of Padma Bhushan awardee professor who has passed away recently? Padma Bhushan पुरस्कार से सम्मानित प्रोफेसर का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया? बेटा इनका नाम है वेद प्रकाश नंदा। ओके, वेद प्रकाश नंदा, वेद प्रकाश नंदा साहब को दो हज़ार अठारह में पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था साहित्य के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में। अभी ये इंटरनेशनल लॉ प्रोफेसर है, प्रोफेसर ऑफ इंटरनेशनल लॉ है यूनिवर्सिटी ऑफ डेनवर में। असल में यूनिवर्सिटी की बात करें तो यूएसए में है, यूएसए जानते हो, अमेरिका, अमेरिका में यूनिवर्सिटी ऑफ डेनवर, ओके, वहां पर ये प्रोफेसर है और ये इंडियन अमेरिकन एकेडमिक, यानी कि सिंपल शब्दों में बात करें एक शिक्षाविद, और इनका निधन हो गया, चले गए, राम नाम सत्य हो गया, जय श्री राधे हो गया। ओके, नेक्स्ट मेरे दोस्त, फर्स्ट यूनियन टेरिटरी कौन सी जिसने पीएम विश्वकर्मा योजना इसको इंप्लीमेंट किया है? तो बेटा ये है आपकी Jammu and Kashmir. Okay, Jammu and Kashmir. अच्छा एक बात समझो, तुम्हें पता है ये व्यक्ति कौन है जिसका फोटो लगा हुआ है? सर एक तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, एक आप हैं ashish gautam. तो आपको मेरे दोस्त मेरे बारे में जी सुनना है। अरे सर आपके बारे में क्यों सुनना है, जो मैं बोल रहा हूं उतना सुनो, ज्यादा दिमाग ना चलाओ। आपको यूट्यूब पे जाना है, सर चले गए, वहां पर सर्च करना है पीएम विश्वकर्मा योजना बाय ashish gautam sir. जब आप ये सर्च करेंगे पीएम विश्वकर्मा योजना बाय ashish gautam sir, आपको एक वीडियो मिलेगा, सामने दिख रहा है। ये मेरे दोस्त लगभग एक हफ्ते पहले तिरपन हजार व्यूज थे, इस वीडियो को देख लेना, बहुत डिटेल में मैंने इस योजना के बारे में एक्सप्लेन किया है, बहुत शानदार योजना है। प्लीज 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 एक विनती है, निवेदन है, दंडवत मेरे दोस्त निवेदन है आप सभी से कि इस वीडियो को जरूर देख लेना। इस योजना को इंप्लीमेंट करने वाला पहला यूनियन टेरिटरी बन चुका है जम्मू एंड कश्मीर। ओके, इस योजना को 17 सितंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लॉन्च किया गया था विश्वकर्मा जयंती के मौके पर। और स्पेशली जो सुनार हैं, लोहार हैं, जो इन जैसे व्यवसायों में जो लगे हुए हैं, जो पारंपरिक कारीगर हैं, शिल्पकार हैं, उनके लिए मेरे दोस्त ये योजना है। ठीक है, डन, समझ में आ गया, क्लियर हो गया? हाँ जी सर, आगे बढ़िए। दो एयरपोर्ट की बात करेंगे। अभी एक रिपोर्ट आती है और बताया जाता है कि ऑन टाइम डिपार्चर के मामले में, ऑन टाइम परफॉर्मेंस रिव्यू के मामले में कौन सा एयरपोर्ट मेरे दोस्त शीर्ष पर बना हुआ है। तो हमें शीर्ष को तो गया ऐसी की तैसी में, लेकिन हाँ मेरे दोस्त अपने दो एयरपोर्ट पहले पकड़ लो। हैदराबाद और बेंगलुरु एयरपोर्ट है, इन्होंने सीरियम की जो on time performance review rating रही है, रैंकिंग रही है, उसमें दूसरा और तीसरा स्थान हासिल किया है। सवाल है कि टॉप पे कौन रहा था, तो यूएस का सेंट पॉल हवाई अड्डा ये टॉप पे रहा था। देखो पहले नंबर पे यूएस का सेंट पॉल रहा, दूसरे पे मेरे भाई राजीव गांधी, तीसरे पे कैंपेगौड़ा, चौथे पे अल डर डोरादो इंटरनेशनल एयरपोर्ट और पांचवें पे Salt Lake City International Airport. ये टॉप परफॉर्मिंग ग्लोबल एयरपोर्ट रहे थे। ओके, इसके अलावा मेरे दोस्त ग्लोबल एयरलाइन, सबसे बेहतरीन एयरलाइन कौन सी है ऑन टाइम डिपार्चर के मामले में? एवियनका एयरलाइन, ओके, अराइवल में। और जो अपनी भारत की इंडिगो है मेरे दोस्त, ये एशिया पैसिफिक में चौथे नंबर पे है। ओवरऑल समझ में आ गया, ग्लोबल एयरलाइन में मेरे दोस्त टॉप फाइव में पहले नंबर पर कौन सी है। और एशिया पैसिफिक की बात करें, स्पेसिफिक एरिया की बात करें एशिया पैसिफिक की, उसमें इंडिगो टॉप, इंडिगो चौथे नंबर पे है। जो निप्पॉन एयरवेज है मेरे दोस्त वो पहले पे रहा था, ऑल निप्पॉन एयरवेज ये पहले पे रहा। एक बार तसल्ली से इस पे नजर डाल लेते हैं, ठीक है। तो सीरियम की 2023 की ऑन टाइम प्रदर्शन समीक्षा में हैदराबाद और बेंगलुरु हवाई अड्डा वैश्विक तौर पे दूसरी और तीसरी रैंक पर रहा है। ओके, तो ऑन टाइम फ्लाइट का मतलब होता है वो फ्लाइट जो कि 15 मिनट के भीतर, मतलब जो शेड्यूल्ड टाइम अराइवल है उसका, उससे 15 मिनट के भीतर आ जाती है। Okay, on time flight is defined flight that arrive within 15 minute of scheduled gate arrival. ठीक है, और डिपार्चर का मतलब ये होता है कि एयरपोर्ट के लिए बोला गया है कि डिपार्चरिंग मतलब शेड्यूल्ड डिपार्चर से 15 minute. For an airport it is defined as departuring from या departuring within 15 minute of its scheduled departure. जो भी टाइम है शेड्यूल्ड डिपार्चर का, उसके 15 मिनट में अगर डिपार्चर होता है तो ये एयरपोर्ट के लिए हो गया। और फ्लाइट के लिए मेरे भाई जो शेड्यूल्ड गेट अराइवल टाइम है उससे 15 मिनट के भीतर आ जाना। Okay, within 15 minute of scheduled gate arrival, done. Global airport का मतलब होता है 25 से 40 मिलियन सीट हर साल, ठीक है। और मीडियम एयरपोर्ट का मतलब होता है 15 से 25 मिलियन सीट डिप्लॉय करना हर साल, ओके, एयरलाइन डिप्लॉय करना। तो यहां पर अब आप कहोगे ये क्यों पढ़ा रहा हूं, इसको पढ़ाने का तर्क ये है कि जो कोलकाता एयरपोर्ट है ये मीडियम एयरपोर्ट कैटेगरी में नौवें नंबर पर रहा है, मीडियम एयरपोर्ट कैटेगरी में। बात समझ में आ रही है? नहीं सर समझ में नहीं आई, थोड़ा कंफ्यूजन हो गया। तो देखो ये तो मैंने ये बताया है कि ऑन टाइम फ्लाइट का मतलब, ऑन टाइम डिपार्चर का मतलब क्या है। यहां पर ये मतलब बता दिया ग्लोबल एयरपोर्ट का मतलब क्या है, मीडियम एयरपोर्ट का मतलब क्या है। यहां पर ये हमने देख ली कि कौन सा हमारा एयरपोर्ट टॉप पे रहा है। हैदराबाद और बेंगलुरु एयरपोर्ट है, ये दूसरे और तीसरे नंबर पे रहे थे। सेंट पॉल एयरपोर्ट यूएसए का जो है वो टॉप पे रहा था, ये हम लोगों ने पढ़ लिया। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ लिया कि ग्लोबल एयरलाइन में और एशिया पैसिफिक में अपनी कौन सी एयरलाइन है। तो जो ग्लोबल एयरलाइन है उसमें कोलंबिया की एवियन का एयरलाइन ये शीर्ष पे रही है, और अपनी जो एयरलाइन है इंडिगो वो मेरे दोस्त एशिया पैसिफिक में चौथे नंबर पर रही थी। Okay done, clear. Gwanggu Lee Kia India के नए एमडी एंड सीईओ हैं। किया किस देश की कंपनी है? किया किया क्या किया क्या किया रे सनम, ये गाना बेटा साउथ कोरिया से लिया गया। ओके समझ में आ गया? किया बेटा किया किया क्या किया क्या किया रे सनम, तो सनम ने क्या किया बेटा? साउथ कोरिया में किया, जो भी किया वो साउथ कोरिया में किया, ठीक है। तो गुआंग ली, तो ली साहब कहाँ के? किया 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 इंडिया के एमडी एंड सीईओ, ये याद रख लो बस। ये तीसरे एमडी एंड सीईओ है किया इंडिया के। इससे पहले कू हुन सिम और ताई जिन पार्क भी एमडी एंड सीईओ रह चुके हैं। नेक्स्ट, फ्लिपकार्ट के बिनी बंसल ने अभी अपना एक latest e commerce startup launch किया। इसका नाम क्या है? इसका नाम है मेरे भाई ओपडोर, ओपडोर इसका नाम है। ओके, एक और नई ई कॉमर्स साइट आपको देखने को मिलेगी, स्टार्टअप देखने को मिलेगा ओपडोर। ओके, ओपडोर को पहले three state venture private limited के नाम से जानते थे, पैट लिमिटेड के नाम से। आप इसे छोड़िए, आप इतना याद रखिए ओपडोर किसका? फ्लिपकार्ट के बिनी बंसल का है। ओके, किस देश ने अभी ब्रिक्स की अध्यक्षता ली एक जनवरी 2024 से? एक जनवरी 2024 से ब्रिक्स का अध्यक्ष कौन सा देश बना है बेटा? इसका नाम है रशिया। ओके, रूस बना है। साउथ अफ्रीका था इससे पहले। ओके, अब 2024 के लिए रशिया को इसकी अध्यक्षता दे दी गई। तो रशिया ब्रिक्स की चेयरमैनशिप ले चुका है। अब ब्रिक्स में मिलाकर टोटल 10 मेंबर हो चुके हैं। पहले Brazil, Russia, India, China, South Africa ही थे। अब Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arab और यूएई भी इसके मेंबर हो गए। टोटल मिलाकर 10 मेंबर हो चुके हैं। अर्जेंटीना के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है जेवियर माइली। इन्होंने मना कर दिया था कि भैया मुझे नहीं इसमें रहना है। आप मैं वैसे तो छह टोटल देश मिलते तो ग्यारह मेंबर हो जाते, लेकिन इसने मना कर दिया, ये रूठ गया है जेवियर माइली, ये कहता है कि मुझे नहीं आना है। लास्ट टाइम ब्रिक था, फिर ब्रिक्स बना था, साउथ कोरिया 2010 में जुड़ा था। मतलब लास्ट टाइम एक्सपेंशन 2010 में हुआ था, अब 2024 में एक्सपेंशन हुआ है। तब चार से पांच हुए थे, अब मेरे दोस्त पांच से दस हो गए हैं, ठीक है। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने पंजाब गवर्नमेंट को कहा है कि बेटा पंजाब तुड़क तुड़क तू तुड़क तू कर ले बेटा, तूने एक थर्मल पावर प्लांट खरीद ले। थर्मल पावर प्लांट का नाम है Goindwal Sahib thermal power plant. सवाल बहुत सिंपल सा है, कितने में मेरे दोस्त इसको अप्रूव किया गया है? तो ये डील है एक हजार अस्सी करोड़ रुपए की। मतलब भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने पंजाब सरकार को एक निजी थर्मल प्लांट यानी Goindwal Sahib thermal power plant को एक हजार अस्सी करोड़ में खरीदने की अपनी अनुमति दे दिया। ओके, अनुमति दे दी है।
डन, बस इतना ही याद रखना है। किस देश में भारत का जो काबिल है खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड है, ये 211 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेगा पांच साल के पीरियड के लिए। असल में है क्या कि ये एक जगह, इसका नाम है फियम्बाला एरिया, फियम्बाला एरिया। अब ये जो फियम्बाला एरिया है यहाँ पर पांच लिथियम ब्लॉक है। अब इन पांच लिथियम ब्लॉक के लिए कहा गया है कि यहां पर एक्सप्लोरेशन के लिए पांच साल का एग्रीमेंट हुआ है और 211 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड। अब ये फियम्बाला एरिया किस देश में है? सॉरी, ये है आपका अर्जेंटीना में। कहां पर बेटा? अर्जेंटीना में। ओके, तो अगर आप रुपए में याद रखेंगे तो 211 करोड़, अगर मिलियन में याद रखेंगे डॉलर में तो 25 मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया गया। ओके, असल में इनका समझौता रहा है अर्जेंट इसके साथ, ये जो देश है जिसके साथ समझौता हुआ था वो अर्जेंटीना, और अर्जेंटीना का जो सेमिन है इसका काबिल के साथ समझौता रहा था। ओके, अर्जेंटीना और दो और देशों के नाम याद रखना, चिली और बोलीविया। ये तीनों देश वर्ल्ड का लिथियम ट्रायंगल बनाते हैं मेरे दोस्त। वर्ल्ड का लिथियम ट्रायंगल का मतलब है Argentina, Chile, Bolivia, Argentina, Chile, Bolivia. Okay, next, किस डेट से आधार बेस्ड जो पेमेंट सिस्टम है ये मैंडेटरी हो गया Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme के तहत। अब मनरेगा के तहत कोई खड्डा खोदने के लिए जाएगा, मतलब गड्ढा खोदने के लिए जाएगा, तो यहां पर कहा गया है कि भाई तो वो गड्ढे खोदने के जो पैसे मिलेंगे, अब पैसे मिलेंगे Aadhaar enabled payment system, sorry Aadhaar based payment system के माध्यम से। मतलब जो आधार बेस्ड पेमेंट सिस्टम में क्या होगा कि इसको मेरे दोस्त आधार, इसका जो लिंक होगा इसके जॉब कार्ड से, तभी इसको पेमेंट मिल पाएगा। असल में मनरेगा वर्कर्स जो भी होते हैं उनको जॉब कार्ड दिया जाता है, जैसे कंपनी ने हमको भी ऑफर लेटर दिया था ना, ऐसे ही मेरे दोस्त मनरेगा में भी जो श्रमिक होते हैं ना उनको जॉब कार्ड देती है सरकार। अब सरकार कह रही है कि जॉब कार्ड को अपने आधार से लिंक कराओ, तब जाके तुम्हें इसका वेजेस मजदूरी मिलेगी। सवाल है कब से मैंडेटरी हो गया, तो एक जनवरी दो हजार चौबीस से ही अनिवार्य हो गया, मैंडेटरी हो गया है। तो आधार बेस्ड जो पेमेंट सिस्टम है एक मेथड है पेमेंट करने का मनरेगा वर्कर्स को। बारह डिजिट का जो उनका आधार नंबर होगा, अब वो उनका फाइनेंशियल एड्रेस होगा। अपने आधार नंबर को सही लिखना क्योंकि ये आपका फाइनेंशियल एड्रेस होगा। नए साल से यानी एक जनवरी 2024 से जो मजदूरी दी जाएगी Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme के तहत उन्हीं व्यक्तियों को दी जाएगी जिनका आधार बेस्ड जो पेमेंट, मतलब उन्हीं व्यक्तियों को दी जाएगी मेरे भाई जिनका जॉब कार्ड से इनका आधार जो डिटेल्स होगा वो लिंक होगा। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई भाई? सेशन को शेयर कर दो, थोड़ा बहुत दम लगा दो यार, दम लगा दो यार, थोड़ा बहुत शेयर कर दो, एक हजार प्लस पहुंच जाए हमारे बच्चे। नौ सौ तो चल ही रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहा हूं मेरे दोस्त, फिर भी तुम लोगों को समझ में नहीं आता, मतलब क्या चाह रहे हो मेरे दोस्त हैं। आज तो मैं लेट के पढ़ा रहा हूँ, दुनिया खड़े होकर पढ़ाती, बैठ के पढ़ाती, आज मैं लेट के पढ़ा रहा हूँ। तुम्हारा भाई सोच रहे हो मेरे दोस्त कितनी मेहनत कर रहा है, तो थोड़ा बहुत तुम लोग शेयर वेयर कर दो यार फटाफट से, जरा दम लगा दो। ये समझ में आ गई, न्यूज क्लियर हो गई कि मनरेगा के तहत गड्ढा खोदा जाएगा तो मजदूरी मिलेगी तब जब मेरे दोस्त आपका आधार नंबर होगा लिंक आपके जॉब कार्ड से। इस सिस्टम को नाम दिया गया आधार बेस्ड पेमेंट सिस्टम। कब से लागू हो गया? 1 जनवरी 2024 से मेरे दोस्त लागू हो गया है। ठीक है, बस इतना ही आपको याद रखना है। ये बातें कर रहे हैं कि कब कब इसको लागू करने की बात की थी, तो डेट बढ़ती जा रही थी। 1 फरवरी से 31 मार्च हुई, 31 मार्च से 30 जून हुई, 30 जून से 31 अगस्त हो गई थी, फिर मेरे भाई दिसंबर 31 हो गई थी। लेकिन सरकार ने कहा कि अब हम आगे इसको नहीं बढ़ाएंगे, हम अब ऐसा ही करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब जो रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री है वो कह रही है कि 34.8% जो जॉब कार्ड होल्डर्स हैं अब इनएलिजिबल हो गए हैं 27 दिसंबर को। लिंक नहीं कराया होगा इसलिए इनएलिजिबल हो गए होंगे। ओके, नेक्स्ट देखो एक परिभाषा और याद रख लेना, एक्टिव वर्कर का मतलब क्या होता है? एक्टिव वर्कर वो वर्कर होता है जिसने कि पिछले 3 फाइनेंशियल ईयर में कम से कम एक बार मेरे भाई गड्ढा खोदा हो। मतलब कि active worker are those worker जिन्होंने एटलीस्ट एक दिन काम किया हो पिछले पांच, पिछले 3 फाइनेंशियल ईयर में। ओके डन, क्लियर भाई? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सेकेंडरी मार्केट की बात करते हैं। कैपिटल मार्केट होता है, कैपिटल मार्केट में मेरे दोस्त प्राइमरी मार्केट होता है, सेकेंडरी मार्केट होता है। प्राइमरी मार्केट में आईपीओ के लिए तो यूपीआई का इस्तेमाल पहले से ही कर दिया गया था चालू। अब सेकेंडरी मार्केट में भी मेरे दोस्त यहां पर कहा गया है कि आप यूपीआई का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एनपीसीआई ने कहा है कि सेकेंडरी मार्केट के लिए अब यूपीआई चालू कर पाएंगे 1 जनवरी 2024 से। बट अभी ये कह रहे हैं कि बीटा फेज के लिए, बीटा फेज का मतलब हो गया मेरे भाई पायलट बेसिस पे है, और वो भी इक्विटी कैश मैनेजमेंट के लिए। एनपीसीआई की स्थापना कब हुई थी सर? 2008 में, 2008 में NPCI national payment corporation of India की स्थापना हुई थी। एनपीसीआई क्या है सर? एनपीसीआई एक रिटेल पेमेंट को लेकर अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है। आज आप छोटे से छोटा पेमेंट करते हो, सुट्टा पीना है तो पेमेंट करते हो, गोलगप्पे खाने हैं तो पेमेंट करते हो मेरे भाई, मोमोज खाने हैं तो पेमेंट करते हो, मतलब जो गरम गरम आलू की चाट खानी है तो पेमेंट करते हो, डोसा खाते हो तो पेमेंट करते हो मेरे भाई, इडली खाते हो तो हाय डोसा इडली मुंह में पानी आ गया मेरे भाई, इसका पेमेंट करते हो। या फिर गर्लफ्रेंड को घुमाने के लिए ले जाते हो तो मेरे भाई उसके लिए चॉकलेट लेके जाते हो तो उसका पेमेंट करते हो। मतलब फरवरी में वैलेंटाइन डे आएगा उस पर पेमेंट करोगे। तो जो भी पेमेंट कर रहे हो, छोटे से छोटा पेमेंट कर रहे हो, उससे अकाउंट नंबर थोड़ी लेते हो ट्रांसफर करने के लिए, उससे कहते हो अपना क्यूआर कोड बता या अपना फोन नंबर बता मेरे भाई, मैं अभी ट्रांसफर कर दे रहा हूँ। तो जितना भी रिटेल पेमेंट का काम है वो एनपीसीआई देख रहा है। ओके, तो एनपीसीआई एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है रिटेल पेमेंट को लेकर, और इसमें मेरे दोस्त इसने एक नया प्रोडक्ट बनाया था जिसका नाम यूपीआई है। यूपीआई का इस्तेमाल किया जाता है अब मेरे दोस्त पेमेंट करने के लिए round the clock. Okay, clear है, समझ में आ गया? डन, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब ये दोस्त है क्या ये वाला इस पैराग्राफ ना, वैसा मैं ना इसके ऊपर एक डिटेल सेशन लूंगा, इसलिए मैं इसको न्यूज को ना स्किप करना चाहूंगा। क्यों स्किप करना चाहूंगा? क्योंकि इस पे मैं अगर टाइम दूंगा ना तो चीजें मेरे दोस्त बहुत निकल जाएंगी, आपके समझ में नहीं आएगा। तो ये वाले को स्टार मार्क कर लेना क्वेश्चन नंबर 32 को। ओके, क्वेश्चन नंबर 32 पे मैं अलग से डिटेल्ड सेशन लूंगा जिसमें मैं अस्पा एक्सप्लेन करूंगा, कैपिटल मार्केट एक्सप्लेन करूंगा, primary market, secondary market explain करूंगा, और मेरे दोस्त और भी काफी चीजें हैं जिसको हम लोग डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। तो आधा घंटे का सेशन उस पर चला जाएगा। ठीक है, आर्सेलर मित्तल ने पार्टनरशिप कर ली आईआईटी के साथ। ये कह रहा है कि भाई एशिया की पहली हाइपरलूप फैसिलिटी बनाऊंगा। जैसा कि अगर मेरे को आगरा जाना है और आगरा से मेरे दोस्त गुड़गांव आना है तो मैं आधा घंटे में मेरे दोस्त आ जाऊं, इस तरीके की फैसिलिटी बनने जा रही है। बहुत बढ़िया, आगरा से अप डाउन कर लूंगा, सुबह सात बजे का करंट अफेयर पढ़ा के मैं मेरे दोस्त घर से सीधे गुड़गांव आ जाया करूंगा हाइपरलूप में बैठ के। लेकिन अभी बना नहीं है, बनाने पर बात चल रही है। एशिया का पहला हाइपरलूप फैसिलिटी क्रिएट करने को लेकर आर्सेलर मित्तल ने किसके साथ पार्टनरशिप करी है? तो ये पार्टनरशिप करी है मेरे भाई इसने आईआईटी मद्रास के साथ। किसके साथ? आईआईटी मद्रास के साथ। तो आर्सेलर मित्तल और आईआईटी मद्रास का जो हाइपरलूप टेक्नोलॉजी टीम है जिसका नाम है आविष्कार हाइपरलूप, ये दोनों साथ में मिलकर काम करेंगे और हाइपरलूप जो टेक्नोलॉजी है सस्ती सस्ती बनाने पे काम करेंगे। आविष्कार हाइपरलूप की स्टूडेंट टीम का नाम याद, मतलब जो इसकी आईआईटी, ये कह रहे हैं ना, जो आईआईटी मद्रास नहीं है, इसकी जो हाइपरलूप टीम है उसका नाम है आविष्कार हाइपरलूप, ये याद रख लेना। और जो आईआईटी मद्रास का स्टार्टअप है इसका नाम है TUTR हाइपरलूप। ओके, जो स्टार्टअप इस पे काम कर रहा है। हाइपरलूप होता क्या है? एक हाई स्पीड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होता है पब्लिक के लिए भी और गुड्स ट्रांसपोर्ट करने के लिए भी। आर्सेलर मित्तल की बात करें, लग्जमबर्ग बेस्ड एक मल्टीनेशनल स्टील मैन्युफैक्चरिंग कॉर्पोरेशन है। 2006 में इसको फाउंड किया गया था, लग्जमबर्ग इसका हेडक्वार्टर है। गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जो देखो गवर्नमेंट कितनी बढ़िया है मेरे भाई, पहले तो बेचने की बात करती है, फिर कहती है कि ना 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 हम नहीं बेचेंगे। तो ये दो सेल का steel authority of India limited का एक स्टील प्लांट है, इसका नाम है सेलम स्टील प्लांट। सरकार ने मना कर दिया कि भाई ये इस प्लांट को मैं नहीं बेचने जा रहा, तमिलनाडु में है ये सेलम सलेम स्टील प्लांट। अब ये जो steel authority of India limited है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1954 में, उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी। ओके, नेक्स्ट यार, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम है एम के स्टालिन। इन्होंने एक किताब अभी जारी की थी, इसका नाम है मागा कविथई। इसको लिखा किसने, किसके द्वारा लिखी गई है? तो Maga Kavithai is authored by Vera <clears throat> Muthu. Okay, तो वेरा मुत्तु के द्वारा लिखी गई मागा कविथई किताब को तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन साहब के द्वारा लॉन्च किया गया था। केरल के गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान। इन्होंने अभी एक किताब रिलीज की थी, इसका नाम है राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत। राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत। ओके, अब सवाल बहुत सिंपल सा है कि it is authored by whom. Okay, इसको किसके द्वारा लिखा गया? इसको दो लोगों ने लिखा था, गीता सिंह ने और आरिफ खान भारती ने। तो अपना आंसर बन जाएगा option number fifth. Okay, Nadia Calvino ये अध्यक्ष बनी है यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की, 1 जनवरी 2024 से इन्होंने कार्यभार संभाल लिया। She is from which country, ये किस देश से हैं? तो बहन जी स्पेन से हैं। स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड, करेंसी यहां पर यूरो चलती है। तो बहन जी का नाम याद रखना नदिया कैल्विनो, और ये यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की प्रेसिडेंट बनी है, ये भी याद रखना। इन्होंने जर्मनी के जो वार्नर होयर है इनको रिप्लेस किया है। ये आठवें नंबर की अध्यक्ष बनी है, पहली महिला अध्यक्ष बनी है, और ये पहली स्पेन की भी है, स्पेन की पहली है, पहली महिला है, आठवें नंबर की अध्यक्ष बनी है, और वार्नर होयर जो जर्मनी के हैं उनको रिप्लेस इन्होंने किया है। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक उन्नीस में बना था। लग्जमबर्ग के किर्चबर्ग में इसका हेडक्वार्टर, किर्चबर्ग में। ये जो यूरोपियन यूनियन है जिसमें टोटल मिलाकर 27 मेंबर है, उनका ये एक इन्वेस्टमेंट बैंक है, okay, which is owned by member state. Done. Next, prime minister Narendra Modi ji ने Kochi Lakshadweep submarine optical fibre जो केबल प्रोजेक्ट है इसको इनॉग्रेट किया था। ओके, अब सवाल उठता है कि सर ये कितने की लागत से इनॉग्रेट किया गया था? ये बेटा दो एक हजार बहत्तर करोड़ रुपए की लागत, मतलब एक हजार बहत्तर करोड़ रुपए इस प्रोजेक्ट पे खर्च किए जाएंगे। मतलब कोची को मेरे दोस्त लक्षद्वीप से जोड़ा जाएगा सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से, केबल के माध्यम से। सबमरीन मतलब होता है अंडर वाटर, अंडर वाटर जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसके माध्यम से। बात समझ में आ रही है, क्लियर हो रही है? मतलब इंटरनेट कनेक्टिविटी जोरों से पहुंचवानी। असल में मेरी बात चल रही थी मोदी जी से। मोदी जी कह रहे थे सर लक्षद्वीप में आपका सेशन कोई नहीं देख रहा। मैंने कहा सर क्यों नहीं देख रहा? कह रहे हमने डेटा पता लगवाया है, वहां से कोई देख ही नहीं रहा। मैंने कहा पता लगाइए रीजन क्या? कह रहे इंटरनेट कनेक्टिविटी खराब है। मैंने कहा अच्छा। तो फिर मैंने उनसे बातचीत करी तो मोदी जी ने कहा चलो ठीक है, करंट अफेयर का सुबह का सेशन, बारह बजे का सेशन, वॉरियर प्रो का सेशन बच्चे सारे आप देख पाएंगे, मैंने इंटरनेट पहुंचवा दिया है। अगर आप हमें अवेयर नहीं करते तो हम कैसे ये काम करते। मोदी जी ने मेरे को मतलब प्रेज भी किया था, लेकिन मेरे भाई वो किसी को दिखता ही नहीं है, सबको सिर्फ उधर उधर की चीजें दिखती हैं। छोड़ो कोई बात नहीं। एक हजार बहत्तर करोड़ रुपए Kochi Lakshadweep submarine optical fibre cable project पे खर्च किए जा रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट कर दिया है। ये आइलैंड को हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी से पहली दफा जोड़ेगा। एक हजार आठ सौ अड़सठ, एक हजार आठ सौ अड़सठ किलोमीटर की केबल बिछाई जा रही है। बिछाने का काम बीएसएनएल को दिया है, चलाने का काम एनईसी को दिया है। मतलब एग्जीक्यूशन का जो काम है मेरे भाई वो एनईसी करेगा, जापान की फर्म है, जबकि भारत की कंपनी बीएसएनएल जो रहेगी वो मेरे दोस्त बिछाएगी बिछाएगी बिछाएगी। बात समझ में आ गई मेरे भाई? अब ये कवरत्ती लक्षद्वीप की कैपिटल और ये कनेक्ट हो जाएगी अब और भी आइलैंड से, अगत्ती से, अमीनी से, कदमत से, चैटलेट से, कल्पेनी से, मिनिकॉय से, एंड्रोथ से, ये सब आइलैंड इनसे कनेक्ट हो जाएगी। लक्षद्वीप उन्नीस सौ छप्पन में बना था, एडमिनिस्ट्रेटर का नाम प्रफुल्ल पटेल है, कवरत्ती इसकी कैपिटल है। Okay next, vibrant Gujarat summit मेरे भाई दस जनवरी से बारह जनवरी के बीच में होगा, गुजरात के गांधीनगर में होगा वाइब्रेंट गुजरात समिट। सवाल बहुत सिंपल सा है कि इसमें जो प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं सैज रिपब्लिक के पेटर फियाला, वो चीफ गेस्ट रहेंगे। ओके, अब सवाल है कि ये गुजरात जो वाइब्रेंट समिट है किस नंबर का है? गुजरात वाइब्रेंट समिट किस नंबर का है बेटा? तो चेक प्रधानमंत्री पेटर फियाला दस से बारह जनवरी तक गांधीनगर में आयोजित होने वाले दसवें दसवें वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन में सम्मानित अतिथि होंगे। ओके, अब यार दोस्त ये और याद रख लेना कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं वो इस इवेंट को इनॉग्रेट करने जा रहे हैं। ओके, इनके अलावा और भी बहुत लोग आ रहे हैं। तिमोर लेस्ते के राष्ट्रपति जॉस रेमोस होर्ता भी आ रहे हैं, यूएई के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जायद अल नहयान भी आ रहे हैं, मोजाम्बिक के राष्ट्रपति फिलिप न्यूसी भी आ रहे हैं। मतलब अकेले साहब नहीं आ रहे, उनके साथ तीन लोग और आ रहे हैं, ये बड़े बड़े लीडर आ रहे हैं। ओके, संघ, सॉरी, क्लियर मेरे भाई? सैज रिपब्लिक पार्टनर कंट्री भी, ये भी याद रख लेना, पार्टनर कंट्री भी है सैज रिपब्लिक। इवेंट में 30 से ज्यादा देश मेरे दोस्त पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं। गुजरात की बात करें, गांधीनगर कैपिटल, भूपेंद्र पटेल मेरे दोस्त चीफ मिनिस्टर, और आचार्य देवव्रत का नाम है मतलब आचार्य देवव्रत मेरे दोस्त गवर्नर है। ओके, किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने के स्मार्ट एप्लीकेशन लॉन्च करी है? अब क्या होगा कि सारी की सारी जो गवर्नमेंट सर्विसेज होंगी, लोकल गवर्नमेंट सर्विसेज होंगी, वो सभी की सभी एक एप्लीकेशन के माध्यम से मिलेंगी। उसका नाम है के स्मार्ट एप्लीकेशन। ओके, के स्मार्ट, एक के फोन प्रोजेक्ट भी इसका था, के स्मार्ट एप्लीकेशन भी इसी की है। ओके, तो केरल के चीफ मिनिस्टर पिनाराई विजयन के द्वारा के स्मार्ट एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था। अपने प्रकार, अपने तरीके का पहला सिस्टम है देश में जहां पर की सारी की सारी जो सर्विसेज है, ठीक है, लोकल गवर्नमेंट की, लोकल बॉडी इंस्टीट्यूशन की एक सिंगल क्लिक के साथ अवेलेबल रहेंगी। केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री का नाम है पिनाराई विजयन, गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान। ओके, कौन सा state interoperable criminal justice system के मामले में पहले नंबर पर रहा है लगातार तीसरे साल? लगातार तीसरे साल मेरे भाई बताइए। हाँ मेरी माँ, भाई समझ में आ गया, क्लियर हो गया इतना? कितना बच्चा चल रहा है, 900। अब यार इतनी मेहनत करने के बाद भी, इतना बढ़िया कंटेंट लाने के बाद भी, चाहने को तो मैं वन लाइनर ला के मेरे दोस्त आधा घंटे में सेशन खत्म कर सकता था, लेकिन मैं जब सोच रहा हूँ कि 2024 को बेहतर बनाना है तो तुमको भी तो बेहतर बनाना है। जैसे तुम्हें भी तालियों की जरूरत है, वैसे ही मुझे भी तुम्हारी जरूरत है भाई। थोड़ा बहुत शेयर करो, थोड़ा बहुत शेयर करो, ज्यादा मत करो, थोड़ा बहुत शेयर कर दो, इतना तो कर दो मेरे दोस्त कि हाँ, कि मजा आ जाए मेरे दोस्त, मुझे लगने लगे कि हाँ आज संडे को आके मजा आ गया एकदम। हाँ, थोड़ा बहुत शेयर करो जरा फटाफट से। यहां पर आंसर बनेगा बेटा अपना उत्तर प्रदेश। अब जरा समझना ये है क्या, पहले तो नहीं इंटरऑपरेबल जो ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है इसको समझ लो, ठीक है। ये एक ऐसा सिस्टम बनाया गया है जिसमें कि क्या होगा कि जितने भी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके पिलर हैं, जैसे कि कोर्ट है, पुलिस है, प्रिजन है, फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज है, इनको अगर किसी भी डेटा की या इंफॉर्मेशन की जरूरत है तो अब ये एक दूसरे के पास न जाने की बजाय इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसको देख लेंगे, उसमें इनको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। तो इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है स्पेशली डिजाइन किया गया है डेटा और इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करने के लिए court, police, prison, forensic science universities, laboratories, इनके बीच में। अब इस सिस्टम, इस सिस्टम को सुप्रीम कोर्ट के इंस्ट्रक्शन के बाद इंप्लीमेंट किया गया। यूनियन होम मिनिस्ट्री इसके इंप्लीमेंटेशन का काम कर रही है। उत्तर प्रदेश बेहतर तरीके से इसको इंप्लीमेंट कर रहा है। और मेरे दोस्त इसके बाद दूसरे नंबर पे, सेकंड प्लेस पे मध्य प्रदेश और फिर बिहार का नंबर आ रहा है। बात समझ में आ रही है? क्लियर हो रही है भाई? हाँ या ना? समझ में आया?
ए भाया समझ में आया कि नहीं आया? ए भाया समझ में आया? अरे आया आया आया। इंस्पायर करके एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है सीनियर सिटीजन के लिए, और वो किसने किया? बंधन बैंक ने। ओके, बंधन बैंक ने। तो इंस्पायर स्पेशली किसके लिए? सीनियर सिटीजन के लिए। आपको सीनियर सिटीजन फोन करता है बैंक में, हेलो बेटा कैसे हो? अरे दद्दू हम बढ़िया हैं। अरे बेटा सुनो ना, सर्दी का टाइम है, ठंड लग जाएगी, हम पे दिक्कत होगी, हम पे नहीं आया जा रहा, आप आ जाओगे? अरे दद्दू हम आपके लिए तो हैं, इंस्पायर आप ही के लिए लॉन्च किया है, अब तो हम बंधन का बंधन बना के ही रहेंगे। तो बंधन बैंक ने बोला है कि बंधन तो बनाएंगे मेरे भाई, किनके साथ? सीनियर सिटीजन के साथ। अब उनको डोर स्टेप बैंकिंग फैसिलिटी भी दी जाएगी, उनके घर पे जाके सुविधाएं दी जाएंगी। तो यार 15 बंधन बैंक बना था, Kolkata West Bengal headquarter, Chandrashekhar Ghosh MD and CEO भी हाल फिलहाल कार्यकाल बढ़ाया गया, अनूप कुमार सिन्हा चेयरमैन हो गए। आपका भला सबकी भलाई, इसकी टैगलाइन हो गई। नेक्स्ट मेरे दोस्त, एक अभी super special fixed deposit scheme launch की है जिसमें मैच्योरिटी पीरियड 175 दिन है और इंटरेस्ट रेट 7.5% है। ये किसने लॉन्च किया है? फटाफट से बताइए है, जल्दी बताइए बेटा। सर ये लॉन्च किया बैंक ऑफ इंडिया ने। ओके, लेकिन ये आपके लिए और हम के लिए नहीं है, हमारे लिए नहीं है, बहुत ज्यादा अमीर लोगों के लिए है, जिसमें मेरे दोस्त शायद लगभग लगभग ऐसा होगा कि 2 करोड़ से ऊपर की एफडी होंगी और 50 करोड़ रुपए तक की होंगी, उनके लिए super special fixed deposit scheme लेकर आए हैं। ओके, इंडिया रेटिंग और रिसर्च ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट का जो प्रोजेक्शन है वो बढ़ा दिया है। अब इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च कह रहा है कि भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 6.2% रहने की बजाय इतना परसेंट रहेगी। तो बेटा कितना परसेंट रहेगी? 6.7% रहेगी। ओके, 6.7%। प्रवीर मजूमदार हमें छोड़कर चले गए, ये किस खेल से संबंधित थे? फुटबॉल से संबंधित थे। ओके, प्रवीर मजूमदार का हाल ही में निधन हो गया, फुटबॉल से संबंधित थे। पी संतोष मेरे दोस्त चले गए, सॉरी नहीं मेरे भाई ये चले नहीं गए, ये आ गए हैं। National asset reconstruction company limited मेरे दोस्त इसके एमडी बने हैं पी संतोष। किस वर्ष में एनएआरसीएल की स्थापना हुई थी? सर 2021 में हुई थी। तो पी संतोष साहब केनरा बैंक में चीफ जनरल मैनेजर, इनको अब एमडी बना दिया गया एनएआरसीएल का 5 जनवरी से। नटराजन सुंदर साहब ने एमडी और सीईओ के तौर पे पद छोड़ दिया था, उसके बाद पी संतोष साहब है, इनको अपॉइंट किया गया, पी संतोष साहब को अपॉइंट किया गया। ठीक है भाई, डन। एनएआरसीएल एक गवर्नमेंट एंटिटी है, इसको 7 जुलाई 2021 को बनाया गया था, जिसमें मेजॉरिटी स्टेक सरकारी बैंक का, पब्लिक सेक्टर बैंक का है, जबकि बैलेंस मेरे दोस्त प्राइवेट बैंक का है। इसमें केनरा बैंक स्पॉन्सर बैंक, इस लाइन को भी याद रखना। इसको उन मतलब स्पेशली इसको जो डिजाइन किया गया है उन स्ट्रेस्ड असेट को क्लीन करने के लिए सेटअप किया गया है जिसका एक्सपोजर 500 करोड़ रुपए या उससे ज्यादा का है। अगर कोई इंडियन बैंकिंग सिस्टम में किसी ने लोन लिया, कोई स्ट्रेस्ड असेट है, उसका एक्सपोजर 500 करोड़ या उससे ज्यादा है, उसको क्लीन करने का काम एनएआरसीएल को दिया गया, जो 2021 में बना था। केनरा बैंक इसका स्पॉन्सर बैंक है और केनरा बैंक के चीफ जनरल मैनेजर को पी संतोष को इसका एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया है। डन। शशि सिंह को all India rubber industry association इसका नया प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया। ही सक्सीडेड हुम, रमेश केजरीवाल की जगह पे इनको बनाया गया। जाफर अहमद को vice president, senior vice president बनाया गया, जबकि इंद्र पारेख को, इंद्र पारेख को वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया, वाइस प्रेसिडेंट। क्लियर है गाइस? डन, मजा आ गया? हाँ जी सर। रणधीर जायसवाल ये स्पोक्स पर्सन बने हैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के। ओके, सवाल है इन्होंने किसका स्थान लिया? इन्होंने लिया अरिंदम बागची का। कल सुबह सात बजे current affairs का सेशन मेरे दोस्त बहुत बेहतरीन होने वाला है। कल सुबह सात बजे की क्लास स्किप मत करना। बारह बजे का जो सेशन होगा उसमें मैं टॉपिक वाइज पढ़ाना शुरू करूंगा, इंडेक्स, अपॉइंटमेंट, ऑबिचुरी। तो कल का टॉपिक जो होगा जहां तक है मैं ब्रांड एम्बेसडर आपको पूरे मेरे दोस्त जितने भी रहे बारह महीने के पूरे कवर करूंगा। तो कल का सेशन आपके लिए सुबह सात बजे का भी इंपॉर्टेंट है और बारह बजे का भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना मेरे भाई। ओके, तो अरिंदम बागची साहब को जिनेवा भेज दिया गया है। बेटा निकल ले जिनेवा, इंडिया पर इनको बोल दिया सरकार ने, बेटा तू जिनेवा निकल ले और मैं तेरी जगह पे यहां पर रणधीर जायसवाल इनको बिठा दूंगा। ओके, अगर मेरे को सुनना होंगे तो कहेंगे कैसे तेरा तेरा बात कर रहा, माफ करना सर, सिर्फ बच्चों को याद कराने के लिए। ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर इसके स्पोक्स पर्सन रणधीर जायसवाल अरिंदम बागची की जगह पे, अरिंदम बागची इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बना दिए गए यूनाइटेड नेशन में जिनेवा में। वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी साहब हैं, इनको वाइस चीफ बनाया गया नेवी का। ओके, सवाल है ही सक्सीडेड हुम, इन्होंने किसका स्थान लिया? इन्होंने संजय जे सिंह का स्थान लिया। एस जे सिंह साहब की जगह पे इनको अपॉइंट किया गया। ठीक है, तो वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी ये वाइस चीफ बन गए हैं नेवी के एडमिरल संजय जे सिंह की जगह पे। उनको वेस्टर्न नेवल कमांड का flag officer commanding in chief बनाया गया है संजय जे सिंह साहब को। किस देश के साथ इंडिया ने अभी दस हजार मेगावाट का पावर ट्रेड एग्रीमेंट किया है? दस हजार मेगावाट एक्सपोर्ट करने को लेकर पावर ट्रेड एग्रीमेंट किया है दस साल के लिए। भारत ने दस वर्षों में भारत को दस हजार मेगावाट जल विद्युत निर्यात करने के लिए किस देश के साथ बिजली व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो अपने विदेश मंत्री साहब का नाम क्या है सर? अपने विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर साहब, वो नेपाल गए थे तब ये समझौता हुआ है। तो नेपाल और इंडिया के बीच में दस हजार मेगावाट हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी एक्सपोर्ट करने को लेकर समझौता हुआ। इंडिया को एक्सपोर्ट करेगा नेपाल आने वाले दस सालों में। ये जो एनर्जी डील है ये टोटल चार एग्रीमेंट हुआ, उनमें से एक है। एस जयशंकर साहब अभी विजिट पे गए थे काठमांडू, उस दौरान ये समझौता रहा था। इंडिया ने कहा है कि मैं रुपए दस दूंगा, सॉरी बिलियन, दस बिलियन रुपए दूंगा मैं वित्तीय सहायता के तौर पर नेपाल को। उनका दो जगह है, एक नाम है जाजरकोट और एक नाम है रुकुम पश्चिम। तो जो जाजरकोट और रुकुम वेस्ट है ये लास्ट नवंबर में अर्थक्वेक की वजह से काफी ज्यादा टूट टाट गया था। तो इन्होंने कहा है कि इसको सही कर लो, इसको रीडेवलप कर लो, रिकंस्ट्रक्ट कर लो। उसके लिए दस रुपए, दस बिलियन रुपए मेरे दोस्त इंडिया दे रहा है नेपाल को। ओके, इवन जैसे आपको पता है कि इसरो जो है वो दूसरे देशों को काफी हेल्प करता है, तो नेपाल को भी इसने बोला है कि भाई हम तेरी सैटेलाइट लॉन्च करेंगे। तो नेपाली सैटेलाइट इसको लॉन्च करने के लिए Nepali academy of science and technology और न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड जो कि इसरो के अंतर्गत आता है, इसने ये समझौता किया था। ये इसरो की कॉमर्शियल आर्म है मेरे भाई। इसके साथ साथ एक एग्रीमेंट और हुआ है रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में। टोटल चार एग्रीमेंट हुए ना, एक रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में हो गया, एक स्पेस के क्षेत्र में हो गया, एक वित्तीय सहायता के क्षेत्र में हो गया और एक पावर ट्रेड एग्रीमेंट हो गया। ओके, टोटल चार एग्रीमेंट रहे थे। इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर का नाम है एस जयशंकर साहब, ये इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे। जो नॉन अलाइन मूवमेंट समिट है उसमें ये भारत को रिप्रेजेंट करेंगे। सवाल ये है कि ये जो नॉन अलाइन मूवमेंट समिट जो होने वाला है जनवरी में, इसको कौन सा देश होस्ट करेगा मेरे भाई? देखिए इसको कौन सा देश होस्ट करेगा? सर ये होस्ट कर रहा है युगांडा। युगांडा की कैपिटल कंपाला। पानी वाली पानी पिला दे, परदेसी की प्यास बुझा दे, फटाफट जल्दी से, ठीक है। तो युगांडा की कैपिटल है बेटा कंपाला। ओके, और कंपाला में इंडिया के external affair minister S Jaishankar साहब जाएंगे और नॉन अलाइन मूवमेंट जो समिट होगा उसको मेरे दोस्त अटेंड करेंगे, इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे। ओके डन, क्लियर। ये जो समिट होने वाला है बेटा ये नाइनटीन्थ एडिशन होगा, उन्नीसवां संस्करण होगा। इसके अलावा अफ्रीकन कंट्री जो है ये, यानी कि युगांडा की बात हो रही है, युगांडा तीसरा साउथ समिट भी होस्ट करेगा और मेरे दोस्त जी सेवेंटी सेवन की मीटिंग भी होस्ट करेगा। ओके, युगांडा बेसिकली नाम का अध्यक्ष भी चुना गया दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार सत्ताईस के लिए। मैम को बुला रहे हो क्या सर? और क्या मेरे भाई, और किसको बुलाऊंगा? शादी के बाद पड़ोसी को थोड़ी बोलूंगा, पड़ोसन को सुनो ना पानी पिलाओ ना, ऐसे थोड़ी चलेगा। धर्म पत्नी को ही बुलाया जाएगा मेरे भाई। थोड़ा बच्चा बड़ा हो जाएगा तो बुलबुल को बुलाएंगे, बाबू पापा को पानी पिला दो। बाबू कहेगा हाँ पापा क्यों नहीं, समझ रहे हो मेरे दोस्त, ऐसे चलेगा। क्लियर है भाई? तो नाइनटीन्थ एडिशन हो गया, थर्ड साउथ समिट होस्ट करेगा ये भी हो गया, जी सेवेंटी सेवन मीटिंग होस्ट करेगा ये भी हो गया। युगांडा नाम का अध्यक्ष बना है दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार सत्ताईस के लिए। ओके, नाइनटीन्थ एडिशन जयशंकर साहब जाएंगे अटेंड करने के लिए। ओके, अप्रैल दो हज़ार तेईस की बात कर लेते, कुछ पुरानी बातें कर लेते हैं। एस जयशंकर साहब ने युगांडा में कुछ इनॉग्रेट भी किया था। पहला फॉरेन कैंपस इनॉग्रेट किया था नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी का, जो भारत की है नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी, उसका फॉरेन कैंपस, पहला फॉरेन कैंपस है बेटा युगांडा के जिंजा में इनॉग्रेट किया गया था। इसके साथ साथ याद रखना तंजानिया के जंजीबार में आईआईटी मद्रास का कैंपस भी ओपन किया गया था। ओके।
ठीक है, डन। ये क्लास मैम भी देख रही, मैम भी देख रही, मैम की मम्मी भी देख रही, मैम के पापा भी देख रहे हैं, हमारी मम्मी भी देख रहे हैं, हमारे पापा भी देख रहे हैं, सब देख रहे हैं मेरे भाई। समझ में आ रहा नहीं है? वो भी पढ़ रहे हैं, वो भी एग्जाम देंगे। कंपटीशन बहुत तगड़ा है, सही है, तो ध्यान रखो तुम लोग। नाम क्या है सर? नाम एक ग्रुप है 120 डेवलपिंग कंट्रीज का। ओके, ये वो कंट्रीज हैं जो किसी बड़े ग्रुप के साथ नहीं जुड़ी हुई थी, ठीक है। अब तो धीरे धीरे सब जुड़ने लगे हैं। Against any major bloc, major power bloc, उनके लिए ये एक देश, एक ग्रुप है। Okay, non align movement is a forum of 120 developing world state that are not formally aligned with और against any major power bloc. Okay, अब ये यूनाइटेड नेशन के बाद दूसरा सबसे बड़ा ग्रुप है नॉन अलाइन मूवमेंट। समझ में आ गया कहां समिट होने वाला है, भारत की तरफ से कौन रिप्रेजेंट करेगा, एडिशन कौन सा है, कौन सा देश के पास अध्यक्षता गई है, उसके अलावा और कौन कौन सी मीटिंग मेरे दोस्त इसको ये अटेंड करेगा, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने दो कॉन्ट्रैक्ट किए हैं दो कंपनी के साथ, एक का नाम है जुपिटर वैगन और एक का नाम है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड। अब ये जो एग्रीमेंट किए किस लिए किए? मिलिट्री इक्विपमेंट खरीदने के लिए। अभी मिलिट्री इक्विपमेंट जो खरीदे जाएंगे कितने करोड़ रुपए के खरीदे जाएंगे मेरे भाई, बताइए कितने करोड़ रुपए के खरीदे जाएंगे, कितने करोड़ रुपए के खरीदे जाएंगे दोस्त? ये है 600, ना ना ना, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया मुझे लग रहा है। 802 करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट था, 802 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है मेरे भाई ये, ठीक है। बाकी सारे तो करेक्ट चल रहे हैं, 802 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। अभी आप पढ़ लेना कौन कौन से इक्विपमेंट है। ये दो आपको ये फोटो दिख रहे हैं ना, इन्हीं को खरीदा जा रहा है। तो जुपिटर वैगन से खरीद रहे हैं, बोगी ओपन मिलिट्री वैगन, और जबकि जो भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड है इससे मेरे दोस्त ये mechanical mine field marking equipment mark two S को खरीद रहे हैं। तो ये दो इक्विपमेंट है जो कि 802 करोड़ रुपए के हैं, खरीदे जा रहे हैं किससे? इन दो कंपनी से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस खरीद रही है। ओके, नेक्स्ट देखना, which city will host international kite festival? काटा पेच, ऐसी तो बोलते थे, काटा पेच मेरा भाई है। कौन सा शहर अंतरराष्ट्रीय पतंग महोत्सव की मेजबानी करेगा? सर ये करेगा अयोध्या। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। तो बेटा अयोध्या जो कि आपका सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है। ओके, उत्तर प्रदेश की बात करें, 24 जनवरी 1950 को बना था, योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री हैं, आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। Amangarh tiger reserve, Pilibhit tiger reserve, Ranipur tiger reserve, Dudhwa tiger reserve, ये सभी के सभी उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित हैं। ओके, वर्ल्ड ब्रेल डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड ब्रेल डे प्रत्येक वर्ष 4 जनवरी को मनाते हैं, फोर्थ ऑफ जनवरी को। असल में ब्रेल एक लिपि है, यानी ब्रेल लिपि क्या है, ब्रेल, ब्रेल स्क्रिप्ट क्या है, जिसके इन्वेंटर है लुइस ब्रेल, उन्हीं के जन्म दिवस को, उन्हीं के बर्थडे को मेरे दोस्त वर्ल्ड ब्रेल डे के रूप में मनाते हैं।
इनका जन्म फ्रांस में हुआ था, 1809 में हुआ था। असल में साहब ने तीन डॉट रेस किए थे। ओके, ये डॉट नहीं है, डॉट जो थे आप पेपर पे देखना, जो ये ब्रेल लिपि होती है उसमें डॉट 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 बने होते हैं। इन डॉट को फील करके अपनी उंगलियों से, जो बच्चे देख नहीं पाते, जो लोग देख नहीं पाते, जो ब्लाइंड होते हैं, जो लो विजन होते हैं, जो नेत्रहीन होते हैं, क्रम दृष्टि वाले होते हैं, वो इसको देख देख के, इसको फील कर करके, मतलब इसको फील कर करके पढ़ना अपना शुरू करते हैं और पढ़ पाते हैं। तभी कहा जाता है कि इनकी उंगलियां इनकी आंखें हैं, क्योंकि ये इस ब्रेल स्क्रिप्ट को अपनी उंगलियों के माध्यम से समझ पाते हैं। और ये जो साहब है लुइस ब्रेल, इनके लिए तालियां बनती है मेरे भाई, क्लैपिंग बनती है। ओके, और यही इन्वेंटर है ब्रेल स्क्रिप्ट के, इसीलिए इनके जन्म दिवस को 4 जनवरी को वर्ल्ड ब्रेल डे के रूप में मनाया जाता है। ओके डन। नेक्स्ट यार, जनरल प्रोविडेंट फंड पे जो इंटरेस्ट रेट है क्वार्टर नंबर जनवरी फरवरी मार्च के लिए कितनी डिसाइड की गई? 7.1%, 7.1%। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने अनाउंस किया, ये याद रखना, जीपीएफ का इंटरेस्ट रेट और जो अदर सिमिलर फंड है उन सभी पे इंटरेस्ट रेट कितना रहेगा? 7.1%, 7.1% अंटिल मार्च 2024। ओके डन। आरईसी लिमिटेड ने अभी एक बैंक के साथ एक समझ, ओ हो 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 गड़बड़ हो गई, आंसर बता दोगे तुम, क्वेश्चन में ही आंसर है। REC limited has signed agreement with which bank, उसके बगल में लिखा BOB, to jointly finance project, infrastructure project, power project, logistics sector. आने वाले 3 सालों में मेरे भाई इनको पैसा देने के लिए समझौता किया गया है आरईसी लिमिटेड ने Bank ऑफ बड़ौदा के साथ। तो REC limited plus bank of Baroda financing करेंगे power, infrastructure, logistic sector. Okay next, who has been selected for राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023? राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया है? मेरे भाई चुना गया Jain deemed to be university Bengaluru और Orissa mining corporation limited, corporate limited. 16 question ऐसे हैं जो मैंने 1 जनवरी से लेकर 6 जनवरी तक नहीं पढ़ाए, वो नए ऐड करे हैं। तो प्लीज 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 आप लोगों से काइंडली रिक्वेस्ट कि जुड़े रहिएगा, एंड तक वीडियो को देखते रहिएगा। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार जो नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड दिए जाते हैं उसमें माका ट्रॉफी रहती है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रहता है, द्रोणाचार्य अवार्ड रहता है, ओके ध्यानचंद अवार्ड रहता है, उसके अलावा राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार रहता है। ये जो पुरस्कार होता है या तो किसी कॉर्पोरेट एंटिटी को, स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड को, या फिर एनजीओ को, या फिर राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर जो स्पोर्ट्स बॉडी होती हैं उन्होंने जो स्पोर्ट्स प्रमोशन के लिए, डेवलपमेंट के लिए काम किया होता है उसके लिए राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया जाता है। ओके, ये जो दिया गया दो एंटिटी को दिया गया, Jain deemed to be university Bengaluru को और उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेट लिमिटेड को। उड़ीसा को सीएसआर जो कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसके माध्यम से स्पोर्ट्स में इंकरेजमेंट को लेकर दिया गया, जबकि जो यंग टैलेंट और जो बडिंग टैलेंट है उसको नर्चर और आइडेंटिफाई करने के लिए Jain deemed to be university को सम्मानित किया गया था। ठीक है भाई, क्लियर? पीडीएफ कहां मिलेगी आपको? ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, GA by ashish gautam. Okay, इस ग्रुप में आपको बच्चे मिलेंगे 61,000, कितने? 61,000। इस जीए बाय ashish gautam, इसमें आपको मेरे दोस्त मेरी वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी और इसका आप आराम से प्रिंट निकाल सकते हैं। ओके, तो अवार्डी को जो अवार्ड दिया जाएगा राष्ट्रपति भवन में मेरे दोस्त 9 जनवरी को फंक्शन रहेगा, उस दौरान प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इन सभी अवार्डीज को सम्मानित किया जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट मेरे दोस्त, Which experimental learning program launched by Ministry of Education for developing leadership quality in student? तो छात्रों में नेतृत्व गुण विकसित करने के लिए शिक्षा मंत्रालय द्वारा कौन सा अनुभा-, अनुभावात्मक मतलब कि एक्सपेरिमेंटल लर्निंग एक प्रोग्राम शुरू किया गया। इसका नाम है बेटा प्रेरणा। प्रेरणा, ओके, याद रहेगा प्रेरणा मेरे भाई। क्लियर? तो it is a week long residential programme for selected student of class 9 to 12। तो कक्षा 9 से लेकर 12वीं तक के जो सेलेक्टेड स्टूडेंट होंगे उनके लिए एक प्रोग्राम रहेगा। कहा गया है कि 20 बच्चों का बैच होगा जिसमें 10 लड़के और 10 लड़कियों को सेलेक्ट किया जाएगा। हर एक वीक मेरे दोस्त उनको वेरियस पार्ट्स जो है देश के वहां पर ट्रेनिंग दी जाएगी। ओके, मतलब ये कह रहे हैं कि इनके बीच में हमें लर्निंग प्रोग्राम का उद्देश्य क्या है, जो लीडरशिप क्वालिटी है वो डेवलप करना। तो 20 स्टूडेंट का एक बैच सेलेक्ट करेंगे, 10 में 10 बच्चे और 10 बच्चियां रहेंगी। ये जो प्रोग्राम रन होगा ये गुजरात के वडनगर से होगा। वडनगर से क्यों? क्योंकि यहां पर उन्नीस अठारह सौ अट्ठासी में एक वर्नाकुलर स्कूल है, इसको स्टैब्लिश किया गया है और यहां से मेरे दोस्त ये प्रोग्राम चलेगा। क्लियर? इसका जो करिकुलम है यानी पाठ्यक्रम है प्रेरणा स्कूल का, वो प्रिपेयर किया है आईआईटी गांधीनगर ने। किसने बेटा? आईआईटी गांधीनगर। डन। ठीक है, कमोलिका की सौतन। <laughs> अब उल्टा बोल रहे हो तुम मेरे भाई। ठीक है, प्रेरणा पहले अच्छी, ठीक है, फिर मिस्टर बजाज आए थे, ठीक है, समझ रहे हो, समझ रहे हो, तो गड़बड़ तुम लोग ध्यान दे रहे हो। प्रेरणा थी पहले, अब छोड़ो वो बहुत पुरानी बात थी, बचपन के थे, अब तो नए नए सीरियल आने लगे। India sign pact with hydrocarbon, मतलब भारत ने भी हाइड्रोकार्बन कोऑपरेशन के क्षेत्र में काम करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो मेरे दोस्त ये है गुआना के साथ किया। ओके, जो गुआना जिसकी कैपिटल जॉर्ज टाउन है, करेंसी डॉलर चलती है। ओके, तो ये जो एग्रीमेंट है इसमें क्या होगा? इस एग्रीमेंट में बोला गया है कि काम किया जाएगा sourcing of crude oil from Guyana. Guyana से क्रूड ऑयल की सोर्सिंग को लेके काम होगा। जो इंडियन कंपनीज होंगी उनको गुआना में प्रोडक्शन सेक्टर और एक्सप्लोरेशन जो सेक्टर है उसमें मदद मिलेगी, मतलब उसमें उनका पार्टिसिपेशन रहेगा। और जो ऑयल रिफाइनिंग है, जो क्रूड ऑयल रिफाइनिंग है, उसमें कोऑपरेशन पे काम किया जाएगा। तो गुआना के साथ भारत ने हाइड्रोकार्बन कोऑपरेशन के क्षेत्र में समझौता किया है।
ठीक है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने, ओके, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने अभी रघुराम अय्यर है, इनको अपना सीईओ अपॉइंट किया। IOA was created in which year? 1927 में आईओए की स्थापना हुई थी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन 1927 में बना, पीटी उषा प्रेसिडेंट है, नई दिल्ली हेडक्वार्टर हो गया और अभी सीईओ के तौर पर रघुराम अय्यर साहब को बनाया गया। Okay, who has been appointed executive director of Asian Development Bank for a period of three year? तीन साल के लिए एडीबी का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर किसको अपॉइंट किया गया? विकासशील को। ओके, किसको बेटा? विकासशील को। फोन पे ने अभी हाल फिलहाल इंटरनेशनल पेमेंट बिजनेस के लिए सीईओ के तौर पे किसको अपॉइंट किया है? रितेश पाई को। किसको बेटा? रितेश पाई। रितेश पाई को इंटरनेशनल पेमेंट बिजनेस के सीईओ के तौर पर अपॉइंट किया फोन पे ने। Done. Next, NIIFL National Investment Infrastructure Fund Limited, इसके एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? संजीव अग्रवाल। ओके, संजीव अग्रवाल को इसका एमडी एंड सीईओ बनाया गया मेरे भाई। इन्होंने राजीव धर साहब जो है ना, राजीव धर साहब, ठीक है, इनको मतलब रिप्लेस किया है, ये एमडी एंड सीईओ के तौर पे काम किए थे। Done. Next, which bank sign co-lending agreement with Satin Credit Care Network Limited? Satin Credit Care Network Limited के साथ अभी किस बैंक ने समझौता किया है जो जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप है उनको सपोर्ट करने के लिए? ऐसे जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप जो कि मेरे दोस्त रूरल और सेमी अर्बन एरियाज में है, उनको फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए Satin Credit Care Network Limited के साथ किसका समझौता रहा था? सर कर्नाटक बैंक का। ओके, कर्नाटक बैंक। तमिलनाडु ने गुजरात को पीछे छोड़ दिया है और जो इलेक्ट्रिक व्हीकल रजिस्ट्रेशन के मामले में तमिलनाडु चौथे नंबर पे आ गया है। सवाल बहुत सिंपल सा, विच स्टेट हैज टॉप्ड, किस राज्य ने टॉप किया है, किस राज्य ने, कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो बेटा महाराष्ट्र शीर्ष पे, मतलब ये कहा जा रहा है कि Maharashtra remain the leader with highest number of registration of battery powered vehicle followed by Karnataka. तो महाराष्ट्र पहले पे रहा इलेक्ट्रिक व्हीकल रजिस्ट्रेशन में, कर्नाटक दूसरे पे, उत्तर प्रदेश तीसरे पे मेरे भाई। ओके, फिर उसके बाद चौथे पे तमिलनाडु आ गया, पांचवें नंबर पे गुजरात आ गया। डन। गवर्नमेंट ने कहा है कि वो भारत पार्क बनाएगा, भारत पार्क। अभी जो भारत पार्क बना रहा है वो किस देश में बना रहा है? इस भारत पार्क में क्या होगा, इंडिया स्पेसिफिक ट्रेड जोन होगा, वहां पर जो शोरूम होंगे, वेयर हाउस होंगे, वहां पर सारा का सारा भारत का माल बनेगा। ओके, भारत का माल। तो यहां पर आंसर बनता है यूएई में भारत या भारत सरकार एक भारत पार्क बनाने जा रही है। ओके, इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है एज पर एनएसओ 2023-24 के लिए कितनी अनुमानित की गई है? ओके, तो इन्होंने अनुमानित किए 7.3% एज पर एनएसओ 23-24 में जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट है वो 7.3%, 7.3% रहने का अनुमान है। Okay done.
इन्होंने कहा है कि जो तेईस से चौबीस फाइनेंशियल ईयर है उसका जो पहला हाफ है और दूसरा हाफ है, पहले हाफ में 7.7% का इन्होंने कहा है कि भाई पहले हाफ में ग्रोथ रही 7.7%। देखो जो भी प्रोजेक्शन करते हैं वो सब एक अलग है, जो एनएसओ प्रोजेक्शन करता है, कैलकुलेशन करता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो पहले हाफ में जो भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट रही वो 7.7% रही, अप्रैल में, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में। सेकंड हाफ के लिए इन्होंने कहा है कि 6.9% से 7% रहने का अनुमान है, लेकिन कंप्लीट फाइनेंशियल ईयर के लिए जो अनुमान लगाया है वो इन्होंने कहा है 7.3%। क्लियर है? डन, ओके। ये आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 23 में 7.3% का अनुमान है, तेईस चौबीस में, बाईस तेईस में इतना रहा था। सबसे ज्यादा ग्रोथ का अनुमान लगाया इन्होंने, कहा है कि कंस्ट्रक्शन में 10.7% की ग्रोथ रहेगी, सबसे कम एग्रीकल्चर में रहेगी 1.8% की ग्रोथ, ऐसा यहां पर एनएसओ का कहना है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस का कहना है। Okay, David Tennant will host BAFTA film festival, he is from which country? David Tennant BAFTA film पुरस्कारों की मेजबानी करेंगे, वह किस देश से हैं? स्कॉटलैंड से। ओके, स्कॉटलैंड से। फुटबॉल लीजेंड मारियो ज़ैगेलो, इन्होंने वर्ल्ड कप जीता था दो बार। अब देखो यहां से जो क्वेश्चन है 68 के बाद जो क्वेश्चन है 69 टू 85, ये सारे के सारे नए क्वेश्चन है। मैं पानी पी रहा हूं जब तक तुम क्वेश्चन पढ़ो और एंड तक बने रहना। ओ भाई दो बज गया, पता भी नहीं चला, मतलब एक घंटा बीस मिनट हो गया, अभी तो जाएगा सेशन, मतलब नॉन स्टॉप सेशन चल रहा है। हाँ मेरी माँ, आज तो मेरे दोस्त दिन बड़ा अजीब आया है। फुटबॉल के दिग्गज खिलाड़ी मारियो जगालो एक खिलाड़ी के रूप में दो विश्व कप जीते, एक कोच के रूप में और दूसरा सहायक कोच के रूप में। बहुत बढ़िया, ठीक है। He is from which country? तो ही इज नहीं, he was from which country, Brazil से थे साहब, चले गए। Okay, he become the first person ever, ये पहले व्यक्ति बने थे जिन्होंने वर्ल्ड कप जीता था एज अ प्लेयर भी और मैनेजर भी 1970 में। मेरे भाई 1970 के में एक खिलाड़ी और प्रबंधक दोनों के रूप में विश्व कप जीतने वाले पहले व्यक्ति थे। डन। इंदिरा मणि पांडे, इंदिरा मणि पांडे को BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical Economic Cooperation, BIMSTEC का सेक्रेटरी जनरल बनाया गया है इंदिरा मणि पांडे को। ओके, किनकी जगह पे? भूटान के तेंजिंग लेखपाल की जगह पे। तो भूटान के तेंजिंग लेखपाल की जगह पे बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल कौन बनी? इंदिरा मणि पांडे, भारत की मेरे भाई। He is ही भारत के हैं। He is a fourth secretary general, ये चौथे नंबर के सेक्रेटरी जनरल हैं और कितने सालों के लिए ऑफिस में बने रहेंगे? तो ये बेटा तीन सालों के लिए ऑफिस में बने रहेंगे। तो इंद्रमणि पांडे को भूटान के तेंजिंग लेकफेल के स्थान पर बिम्स्टेक के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया था। वे चौथे महासचिव हैं और तीन साल तक पद पर बने रहेंगे। ये जो इंद्रमणि पांडे हैं ये यूनाइटेड नेशन में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर भी इन्होंने काम किया है और जो अदर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिनेवा में उसमें भी इन्होंने रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर काम किया है। Next, which country has officially declared snow leopard as a national symbol? किस देश ने आधिकारिक तौर पर हिम तेंदुए को अपना राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? तो ये किर्गिस्तान है मेरे भाई। किर्गिस्तान के द्वारा हिम तेंदुए को अपना राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया गया। किर्गिस्तान ने अभी मतलब ये स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन में इसने लीडिंग रोल निभाया है। असल में जो पहला ग्लोबल स्नो लेपर्ड फोरम रहा था 2013 में, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जो पहला अग्रणी भूमिका निभाई इन्होंने हिम तेंदुए के संरक्षण में, तो राजस्थान सॉरी किर्गिस्तान की जो राजधानी बिश्केक, वहां पर पहला ग्लोबल स्नो लेपर्ड फोरम भी रहा था। ओके, और अपने को बस इतना याद रखना है कि यहाँ किर्गिस्तान, इसका नेशनल सिंबल स्नो लेपर्ड है, हिम तेंदुआ है। इंडियन टॉय इंडस्ट्री 2022-23 में एक्सपोर्ट में कितनी वृद्धि देखने को मिली? अगर 2014-15 का कंपैरिजन करते हैं तो भारतीय खिलौना उद्योग के निर्यात में, उसके एक्सपोर्ट में 2014-15 की तुलना में 2022-23 में एक सौ उनतालीस प्रतिशत की या दो सौ उनतालीस था यार, जहां तक मुझे याद है। एक मिनट रुकना यार, let me check. Two thirty nine percent, yes two thirty nine percent है मेरे भाई, कंफर्म। ठीक है, तो कल मैं क्वेश्चन बना रहा था, मुझे लग रहा है ऑप्शन में गड़बड़ हो गई, कोई नहीं, टू थर्टी नाइन परसेंट, ओके सही कर दूंगा पीडीएफ में। भारतीय खिलौना उद्योग के निर्यात में 2014-15 की तुलना में 2022-23 में दो सौ उनतालीस प्रतिशत की वृद्धि देखी गई थी। ओके, ये नोट किया गया है। एक की जो केस स्टडी है इसका नाम है success story of made in India toys. Okay, ये टाइटल हो गया। इसको सेक्रेटरी जो है department for promotion of industry internal trade के डीपीआईआईटी के सेक्रेटरी जिनका नाम है राजेश सिंह, उन्होंने इस केस स्टडी को मेरे भाई रिलीज किया था। ओके ओके ओके, मतलब यहां पर आपको टाइटल याद रखना है। पहले तो टाइटल है success story of made in India toys, point number one.
इसको रिलीज किया डीपीआईआईटी ने, department for promotion of industry and internal trade ने। उसके सेक्रेटरी ने किया है जिनका नाम है राजेश सिंह। और इस रिपोर्ट को नई दिल्ली से रिलीज किया गया, जिसमें बताया गया है कि 2014-15 से अगर कंपैरिजन करते हैं तो जो इंडिया का एक्सपोर्ट है, स्पेशली इंडियन टॉय इंडस्ट्री ने जो माल बेचा है विदेशों को एक्सपोर्ट किया है, उसमें दो सौ उनतालीस प्रतिशत की ग्रोथ देखने को मिली है मेरे भाई। कितने की? दो सौ उनतालीस प्रतिशत की। बात समझ में आ गई? क्लियर हो गई? डन? क्लियर है भाई? नेक्स्ट, इसी में भी आप आगे बढ़ते हैं। रिपोर्ट में देखने को एक चीज और मिली है कि जो इंपोर्ट है उसमें कमी देखने को मिली है सेम पीरियड में बावन प्रतिशत की। सीधी सी बात है, अगर मेरे दोस्त आ, मैं खुद माल बेचने लग जाऊंगा तो मेरे खरीदने में तो ऑब्वियसली कमी आएगी, तो वही बात है। केस स्टडी को कंडक्ट किया था Indian Institute of Management Lucknow ने, आईआईएम लखनऊ, मतलब डीपीआईआईटी जो नहीं है उसके आदेश पर आईआईएम लखनऊ के द्वारा ये पूरी की पूरी केस स्टडी है, इसको तैयार किया गया था। ओके, गवर्नमेंट ने कहा है कि भाई हम हमने जो भी एफर्ट किए हैं उससे जो इंपोर्टेड इनपुट है उसमें भी कमी आई है, वो तैंतीस प्रतिशत से बारह प्रतिशत रह गया है। और जो ग्रॉस सेल है उसमें वृद्धि देखने को मिली, वो भी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट रही दस परसेंट की, मतलब सेल में दस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। इंपोर्ट जो इनपुट होती है जिनका इस्तेमाल किया जाता है मेरे भाई, उस पर जो डिपेंडेंस है दूसरे देशों पर, उसमें बारह प्रतिशत रह गया जो तैंतीस प्रतिशत था। ठीक है, इंपोर्ट जो टोटल इंपोर्ट है इसका टॉय का, उसमें बावन परसेंट की कमी देखने को मिली है। आईआईएम लखनऊ ने डीपीआईआईटी के बिहाफ पर इस केस स्टडी को तैयार किया था। केस स्टडी का टाइटल क्लियर है, रिलीज किसने की वो क्लियर है। और as per this case study दो हज़ार चौदह पंद्रह से अगर बाईस तेईस का कंपैरिजन करें तो दो सौ उनतालीस प्रतिशत की टॉय इंडस्ट्री में एक्सपोर्ट में ग्रोथ देखने को मिली है। Okay, Indira Gandhi Institute of Development Research was established in which year? News में चल रहा था तो मैंने सोचा लगे हाथ मेरे दोस्त इसको निपटा देता हूं। ओके, तो Indira Gandhi Institute of Development Research ये कब स्टैब्लिश हुआ था मेरे भाई? आंसर बनता ऑप्शन नंबर वन, 1985 में, उन्नीस सौ पिचासी में। ओके, मुंबई महाराष्ट्र इसका हेडक्वार्टर है। It is funded by Reserve Bank of India, RBI के द्वारा फंडेड है। बसंत कुमार प्रधान जो है वो इसके करंट डायरेक्टर है। बात समझ में आ गई मेरे भाई? क्लियर हो गई? डन। थोड़ा बहुत शेयर कर दो यार, दम लगा दो यार, इतनी मेहनत कर रहा हूं, इतना तो बनता है हक यार मेरा। अब यार ये जरा समझना, आपको पता है जो वेटलैंड होते हैं, आर्द्र भूमि होती है, वो कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर शहरों की बात करें तो लोग क्या करते हैं कि जो वेटलैंड होते हैं शहरों में, शहरी जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, इसको डंपिंग के लिए इस्तेमाल करने लगते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका घर है, ओके, अब ध्यान से देखिएगा, आपका घर है, उसके बगल में मेरे दोस्त एक प्लॉट खाली पड़ा है। आप में से काफी ऐसे लोग होंगे अपने घर की छत पे जाते होंगे और यहाँ पर डंप कर देते होंगे अपना जो कूड़ा होता होगा। हाँ सर, ऐसा क्यों नहीं करेंगे, हम तो महानुभाव हैं, देश के एक अच्छे नागरिक हैं। हम सोचते हैं क्यों घर से बाहर निकल के जाएं, क्यों डस्टबिन में कूड़ा डालें, क्यों मेरे दोस्त कूड़ा सही तरीके से डालें। हम क्या करते हैं, अपने पड़ोस में जो या आगे या पीछे जो प्लॉट पड़ा होता है खाली, उसमें कूड़ा फेंक देते हैं। ऐसा करते हैं? हाँ सर, ऐसा करते हैं। ऐसे ही मेरे दोस्त शहरी लोग, आप इसे अगर बड़े स्तर पर देखें तो इसका इस्तेमाल जैसे वेटलैंड होते हैं, ठीक है, अब कोई लेक है मेरे दोस्त, वो इतनी गंदी कर रखी है, इतनी बेकार कर रखी है, उसके कंजर्वेशन का काम कोई कर ही नहीं रहा, ठीक है। वहां पर सारी के सारी कैसी एक्टिविटी हो रही है, डंपिंग एक्टिविटी हो रही है। बट ये कितनी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, कितनी इंपॉर्टेंट है टूरिज्म के लिए, कितनी इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त हमारी आजीविका के लिए, ये समझना बड़ा जरूरी है। इसी को ध्यान में रखते हुए वेटलैंड सिटी अक्रेडिटेशन स्कीम के तहत इंदौर, भोपाल और उदयपुर भारत की तरफ से नॉमिनेट किए गए। ये सोच के कि इंदौर, भोपाल और उदयपुर के पास जितने भी वेटलैंड हैं, जितनी भी आर्द्र भूमि है, उनका कंजर्वेशन, उनका संरक्षण जरूरी है। और रामसर कन्वेंशन के तहत इनको संरक्षित करने के उद्देश्य से इन तीनों को नॉमिनेट किया गया। अभी चुना नहीं गया मेरे भाई, नॉमिनेट किया गया है। ओके, ये जो कन्वेंशन है ये कब साइन हुई थी, मतलब रामसर कन्वेंशन, ये रामसर ट्रीटी की बात हुई, कब साइन हुई थी? 2 फरवरी 1971 को। जहां तक कि 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में भी मनाया जाता है। जो नॉमिनेटेड सिटी है वो मध्य प्रदेश का इंदौर है, मध्य प्रदेश का भोपाल है और राजस्थान का उदयपुर है। जो अमृत धरोहर जो इनिशिएटिव भारत में चल रहा नहीं है ministry of environment forest climate change के द्वारा, वो इस डब्ल्यूसीए के गोल के ही अनुरूप है। जो ये वेटलैंड सिटी अक्रेडिटेशन है ना मेरे दोस्त, गोल डब्ल्यूसीए गोल है, इसका उद्देश्य क्या है? वेटलैंड का कंजर्वेशन करना। उसी की तर्ज पे भारत में भी एक पहल है जिसका नाम है अमृत धरोहर इनिशिएटिव, जिसको ministry of environment forest climate change के द्वारा चलाया जा रहा है, जिसका उद्देश्य यह है कि जो रामसर साइट की वैल्यूज है या यूं कहें कंजर्वेशन है, उसको प्रमोट करना है अमृत धरोहर इनिशिएटिव का उद्देश्य। तो ये जो अमृत धरोहर इनिशिएटिव हमारे देश में है, उसी तरीके से विश्व में वेटलैंड सिटी अक्रेडिटेशन स्कीम है मेरे भाई, ओके, रामसर कन्वेंशन के तहत। अमृत धरोहर इनिशिएटिव 2023-24 जो बजट रहा था उसमें अनाउंस की गई थी। ओके, पर्पस यही है रामसर जो साइट है उनका कंजर्वेशन करना है, ठीक है, डन। ये पहले तीन शहर भारत की तरफ से नॉमिनेट किए गए हैं। डब्ल्यूसीए एक अक्रेडिटेशन सिस्टम है जिसको रामसर कन्वेंशन ने कॉप 12 के दौरान, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी के दौरान 2015 में स्टैब्लिश किया था। निम्न में से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और डिसिप्लिन ईयर घोषित किया 2024 को? मतलब निम्नलिखित में से किस संगठन ने कहा है कि वो 2024 को मानव संसाधन विकास अनुशासन का वर्ष मनाएगा? तो ये बेटा I R E D A, किसने? I R E D A ने कहा है।
अभी एक शहर रहा था जिसका नाम है करमान, ओके, और एक व्यक्ति रहे थे, इनका नाम था कासिम सुलेमानी। तो कासिम सुलेमानी का मेमोरियल है करमान में। वहां पर एक अटैक होता है, ट्विन ब्लास्ट होता है, जिसमें चौरासी से ज्यादा लोग, हो सकता है नब्बे इक्यानवे लोग भी हो, सौ लोग भी हो, ठीक है, दो सौ लोग भी हो, मारे गए हो, लेकिन न्यूज़पेपर में कुछ एक में बोला था चौरासी लोगों की डेथ हो गई, काफी लोग घायल हो गए थे। इस करमान शहर में अटैक हुआ था। सवाल बहुत सिंपल सा है कि ये करमान शहर किस देश में है? तो मेरे दोस्त, मेरे भाई, ये ईरान में। कहां पर? ईरान में, ओके। असल में कासिम सुलेमानी जो कुद्स फॉरेस्ट फोर्स कमांडर थे ये, और इनको यूएस ने बगदाद में मार दिया था, ओके। जनवरी 2020 की ये घटना है। कुछ जनवरी 2020 में मतलब अमेरिका की जो फोर्स है उसने मेरे दोस्त बगदाद में इनकी हत्या कर दी थी। कासिम सुलेमानी कुद्स फोर्स के कमांडर थे और उन्हीं का मेमोरियल था जहां पर यह ब्लास्ट देखने को मिला था। National highway authority of India ने एक एग्रीमेंट किया निम्न में से किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ ग्रीन कवर इंडेक्स डेवलप करने के लिए और उसकी रिपोर्ट तैयार करने के लिए। अब ये ग्रीन कवर इंडेक्स क्या वो भी समझेंगे। ये नाम है एनआरएससी, इसने इसके साथ समझौता हुआ। तो national highway authority of India ने नेशनल रिमोट सेंसिंग सेक्टर जो कि इसरो के अंतर्गत आता है उसके साथ एक समझौता किया है। तीन साल का एक एग्रीमेंट हुआ है ग्रीन कवर इंडेक्स बनाने के लिए। असल में उद्देश्य क्या है कि नेशनल हाईवे पे आपने देखा होगा नितिन गडकरी साहब कितनी बार कहते हैं कि हमें ग्रीनरी पे ध्यान देना है, हमें प्लांटेशन पे ध्यान देना है। अब कहां तक ये प्लांटेशन पहुंचा वो कैसे पता चलेगा, कितना ग्रीनरी पे काम हुआ ये कैसे पता चलेगा, ग्रीन कवर कितना हुआ है, तो उसके लिए इंडेक्स उसकी उसकी उसी को तैयार करने के लिए, उसी का एनालिसिस करने के लिए ग्रीन कवर इंडेक्स तैयार किया गया है, ओके, किया जाएगा। इसके लिए national highway authority of India ने इसरो के साथ या इसरो के नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर इसके साथ एक समझौता किया है। Okay, green cover would be estimated for every one kilometre length of national highway, मतलब नेशनल हाईवे के हर एक, एक हर एक किलोमीटर पर ग्रीन कवर होगा, इसको एस्टिमेट किया जाएगा। क्लियर भाइयों, done. Next, which state government will carry out Gunotsav 2024। एक स्टेट वाइड एक्सरसाइज है जिसमें कि लगभग 40 लाख स्टूडेंट होंगे, उनकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट किया जाएगा। तो कौन सी राज्य सरकार के द्वारा गुणोत्सव 2024 आयोजित किया जा रहा है? बेटा ये असम है, असम सरकार के द्वारा। Okay, central council for research in Ayurvedic science CCRAS, इसने और किस ऑर्गेनाइजेशन ने, ओके, एक अभी स्मार्ट 2.0 लॉन्च किया है आयुर्वेदिक रिसर्च को प्रमोट करने के लिए? बताइए मित्रों।
आयुर्वेदिक रिसर्च को प्रमोट करने के लिए स्मार्ट 2.0 अभी Central Council for Research in Ayurvedic Science और किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है? NCISM, NCISM, okay, इसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया, इसके साथ मिलकर National Commission for Indian System of Medicine के साथ मिलकर। ये एक रेगुलेटरी बॉडी है, एक स्टैच्यूटरी बॉडी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फॉर्म की गई थी। पर्पस क्या है? ये एक ऐसी पॉलिसीज बनाता है जिससे कि जो इंस्टीट्यूट होते हैं, जो इंस्टीट्यूशन होते हैं, नहीं मतलब ऐसे इंस्टीट्यूशन जो इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन या फिर मेडिकल प्रोफेशनल्स में जुड़े हुए हैं, इंगेज है, उन इंस्टीट्यूशंस के लिए पॉलिसी बनाने का काम, नीति बनाने का काम इस National Commission for Indian System of Medicine का होता है। 2020 में इसकी स्थापना की गई थी। इसी एनसीआईएसएम के साथ समझौता रहा है सीसीआरएएस का। अब इस ओवरऑल समझौते का मतलब समझाऊं तो यह है, ये कहते हैं कि आयुर्वेदिक दवाएं, आयुर्वेदिक उपचार अभी भी बहुत, या यूं कहें बहुत मेरे दोस्त कारगर होता है, लोग इसके बारे में शायद अवेयर नहीं है। तो उसी को लेकर स्मार्ट 2.0 एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया जिसका फुल फॉर्म बनता है scope for mainstreaming Ayurveda research among teaching professionals. Okay, तो सीसीआरएस एक अपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंतर्गत, ओके, जो कि रिसर्च को, आयुर्वेद में रिसर्च को प्रमोट करने के लिए काम करती है। ओके, और उसी ने यहां पर इस संस्था के साथ समझौता किया है। I think so smart 2.0 के फुल फॉर्म क्लियर है। सीसीआरएस ये याद रखना क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के तहत एक अपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है जो कोऑर्डिनेट करने का, डेवलप करने का, प्रमोट करने का रिसर्च इन आयुर्वेद, इस पे काम करती है। ओके, अब ये देखो इसका पर्पस भी देख लो, एक क्लिनिकल जो स्टडी है, एक मजबूत क्लिनिकल स्टडी प्रमोट करना इस स्मार्ट 2.0 का उद्देश्य है। Okay, in the priorities areas of Ayurveda, Ayurveda के जो प्रायोरिटी एरियाज हैं, ठीक है, वहां पर एक क्लिनिकल जो स्टडी है उसको मजबूत क्लिनिकल स्टडी को प्रमोट करना इस स्मार्ट 2.0 का उद्देश्य है। आयुर्वेदिक एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस के साथ मिलकर, हॉस्पिटल्स के साथ मिलकर, ओके, म्यूचुअल कोलैबोरेशन के साथ। तो स्मार्ट 2.0 क्या है वो क्लियर है, पर्पस क्या वो क्लियर है। सीसीआरएस इसने अभी एनसीआईएसएम के साथ मिलकर इसको मेरे दोस्त लॉन्च किया, ये क्लियर है। ये दोनों तीनों चीजें आपको याद रखनी है। I know थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है बट कोई दिक्कत नहीं, पढ़ लेंगे इसको। पहली दफा हुआ क्या है, 45 बच्चियों का एक बैंड था नॉर्थ ईस्ट से जिसने पार्टिसिपेट किया था National Cadet Corps Republic Day camp 2024 में। ये कैंप कहां पर रहा था, किस शहर में रहा था? ये नई दिल्ली में रहा था। ओके, जो वाइस प्रेसिडेंट साहब है जगदीप धनखड़ साहब, उन्होंने नई दिल्ली में इस एनसीसी रिपब्लिक डे कैंप है इसको इनॉग्रेट किया था। टोटल 2274 कैडेट थे जिसमें 907 बच्चियां रही थी, जो कि हाईएस्ट पार्टिसिपेशन देखने को मिला था। Okay, highest participation. Prime Minister Narendra Modi ji ने अभी एक टेबल बुक है, कॉफी टेबल बुक है, इसका नाम है श्री रंगम। ओके, क्या नाम है बेटा? Shri Rangam the resplendent, okay, the resplendent, resplendent kingdom of Rangaraj. Okay, तो Rang Raja, Shri Rangam the resplendent kingdom of Rangaraja, ये कॉफी टेबल बुक रही थी, इसको मोदी जी के द्वारा भी प्रेजेंट किया गया था। मोदी जी को ये प्रेजेंट, मोदी जी को प्रेजेंट किया गया था ये, और इसको पब्लिश किसने किया है? हिंदू प्रकाशन समूह, हिंदू ग्रुप ऑफ पब्लिकेशन के द्वारा मेरे दोस्त इसको पब्लिश किया गया था। ठीक है, किताब का नाम याद रखना, मोदी जी को दी गई थी इसलिए इंपॉर्टेंट है। ये जो बुक है हिंदू ग्रुप ऑफ पब्लिकेशन के द्वारा प्रकाशित है, इसको लॉन्च किया गया था, एक फेस्टिवल रहा था श्री रंगम में। असल में श्री रंगम में एक मंदिर है, श्री रंगनाथ स्वामी टेम्पल, वहां पर एक फेस्टिवल रहा था। ओके, वैकुंठ एकादशी उत्सव, उस दौरान इनको ये बुक दी गई थी। इन्होंने अभी तिरुचि इंटरनेशनल एयरपोर्ट का जो न्यू टर्मिनल है उसको भी इनॉग्रेट किया था, मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था इस दौरान ही। आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 ये कहां पर चल रहा है? 10 जनवरी तक चलेगा, जहां तक ये, ये नई दिल्ली में चल रहा है मेरे भाई, नई दिल्ली में। आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2023 जो है इसको होस्ट कर रहा है ministry of commerce and industry के तहत है, DPIIT, department for promotion and industry and trade, उसके द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इसको ब-, इसमें बतौर चीफ गेस्ट आए सुब्रमण्यम जयशंकर साहब, और जो चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर है वो पीयूष गोयल साहब रहे थे। तो दोनों मंत्रियों के नाम याद रखने हैं, कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है, कहां पर ऑर्गेनाइज हो रहा है वो याद रखना है। इवेंट के दौरान मिनिस्टर साहब ने one district one product award भी दिए थे विनर्स को। टोटल 24 अवार्ड दिए गए थे तीन कैटेगरी में, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और union territory and Indian mission abroad. In category में मेरे दोस्त, मतलब district, state and union territory and Indian mission abroad, इन तीन कैटेगरी में 24 अवार्ड रहे थे। डीपीआईटी ने one district one product award को जून 15 को लॉन्च किया था। ये राष्ट्रीय जो पुरस्कार पोर्टल है उस पर इसको लॉन्च किया गया था। अब one district one product award में आप देखेंगे तो गोल्ड मेडलिस्ट याद रख लो, ठीक है, gold medalist A S Raju Andhra Pradesh के हैं, अराकू कॉफी इस प्रोडक्ट के लिए इनको सम्मानित किया गया। डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है, एग्रीकल्चर की। नॉन एग्रीकल्चर में जाओगे तो काकीनाडा डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश में है, प्रोडक्ट का नाम ये है मेरे भाई, ठीक है, ये रीड कर सकते हो, देखो रीड कर लो। मैं इसलिए ये अवार्ड पढ़ा रहा हूं कि एटलीस्ट आपको पता हो। स्टेट में मेरे भाई उत्तर प्रदेश को गोल्ड अवार्ड दिया गया है कैटेगरी ए में, कैटेगरी बी में जम्मू कश्मीर को दिया गया मेरे भाई, ठीक है, जम्मू कश्मीर। मिशन अब्रॉड मतलब जो काउंसलेट जनरल ऑफ इंडिया है कनाडा में, वैंकूवर में, उनको गोल्ड मेडल दिया गया। न्यूयॉर्क में जो है उनको बेटा सिल्वर मेडल, और जो निकोशिया में India, high commission of India, उनको ब्रॉन्ज दिया गया। ओके, तो ये देखो रीड कर सकते हो, मैंने अब इसलिए पढ़ा दिए कि यार एटलीस्ट आपको पता हो कि one district one product award किनको दिया गया है। अगर नहीं करा तो फिर तो एक रिस्क रहता है एग्जाम में, लेकिन अमृत जो ये आत्मनिर्भर भारत उत्सव रहा था उसी दौरान ये मंत्रालय के द्वारा या मंत्रियों के द्वारा इनको सम्मानित किया गया था। एटलीस्ट एक बार पढ़ जरूर लेना। ओके, Which country become first European Union country to issue digital Schengen visa? Okay, Schengen visa जारी करने वाला देश कौन सा है? पहला डिजिटल वीजा जारी करने वाला फर्स्ट यूरोपियन यूनियन कंट्री जिसने इशू किया डिजिटल शेंगेन वीजा, तो वो फ्रांस है यहाँ पर। तो फ्रांस ने कहा है कि सत्तर हजार वीजा हम लोग कंप्लीटली ऑनलाइन इशू करेंगे एथलीट को, जर्नलिस्ट को, डेलीगेशन को जो ओलंपिक और पैरालंपिक के लिए आ रहे हैं। असल में दो हज़ार चौबीस में जो ओलंपिक होने वाले हैं वो फ्रांस ही होस्ट करने जा रहा है, ओलंपिक पैरालंपिक, तो उसी के लिए ये है। ये एक ऑफिशियल, अभी होता क्या है शेंगेन वीजा, तो ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जो कि मैंडेटरी है वो नॉन यूरोपियन कंट्री के लिए जो कि ट्रेवल कर रही हैं इन सत्ताईस देशों में, ओके, जो कि शेंगेन एरिया का पार्ट नहीं है। ऐसे देश जो कि शेंगेन एरिया का पार्ट नहीं है वो इन सत्ताईस देशों में नहीं आते हैं, ठीक है मेरे भाई। तो वो कहा जा रहा है उनको जो नॉन, उन नॉन यूरोपियन कंट्री को जो वीजा दिया था उसको नाम दिया गया शेंगेन वीजा, ठीक है। ये जो वीजा होता है, ये जो Schengen state, one of the Schengen state issued by the one of the Schengen state, जैसे कि फ्रांस ने किया है, और ये अलाउ करता है any Schengen country for a duration of up to ninety days in total within one eighty days, मतलब मैक्सिमम यहां पर बोला एक सौ अस्सी दिनों में, ये नब्बे दिन तक यहां पर अलाउ करता है मेरे भाई। तो ये लाइन बहुत अच्छी बोली है इन्होंने कि ये इस प्रकार का जो वीजा होता है ये एक शेंगेन स्टेट के द्वारा जारी किया जाता है जिसमें कि फ्रांस है, और अलाउ करता है कि आप किसी भी शेंगेन कंट्री में विजिट कर सकते हैं for a duration up to ninety days. Okay done, clear है। अब ये नहीं कि तीन सौ पैंसठ दिन में नब्बे दिन बोल रहा है, वो कह रहा है कि एक सौ अस्सी दिन में, एक सौ अस्सी दिन में आप नब्बे दिन रह सकते हैं, ठीक है। Schengen area, Schengen country zone एक सत्ताईस जो यूरोपियन नेशन है उनका ग्रुप है जिन्होंने अपना जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वो हटा दिया, अबॉलिश कर दिया है और बोला है कि भाई इन सत्ताईस देशों में फ्रीली, ठीक है, जो लोग हैं मूवमेंट कर सकते हैं, अनरिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट कर सकते हैं। तो इसी को नाम दिया इन्होंने शेंगेन कंट्री जोन या शेंगेन एरिया। और अगर कोई इसमें आना चाहता है तो उसके लिए यहाँ पर जो शेंगेन स्टेट होता है वो वीजा जारी करता है, जिस तरीके से अभी फ्रांस ने जारी किया है, फर्स्ट यूरोपियन यूनियन कंट्री है जिसने कि डिजिटल शेंगेन वीजा इशू किया है। Okay done. Next, which state union territory police launch grievance redressal portal आवाम से आवाम के लिए? तो आवाम से आवाम के लिए शिकायत निवारण पोर्टल ये जम्मू कश्मीर पुलिस ने लॉन्च किया। ओके, जम्मू कश्मीर पुलिस। भारतीय न्याय संहिता का वो कौन सा सेक्शन है जो कि रिप्लेस करेगा आईपीसी के सेक्शन 304ए? अभी इस पे वाद विवाद चल ही रहा है, बट फिर भी देखते हैं इसमें कुछ बदलाव होगा कि नहीं होगा। बट अभी के लिए इतना याद रखो कि जो आईपीसी की धारा है 304ए उसको सेक्शन नंबर 106 रिप्लेस करेगा। असल में आपने देखा होगा ट्रक ड्राइवर हड़ताल पे चले गए, तो उसका रीजन क्या था? अभी हिट एंड जो रन केस है उसमें यह कहा गया था कि अगर कोई मार के चला जाता है तो दस साल की सजा है, ठीक है, अगर कोई मारकर मेरे दोस्त रुका रहता है, गिल्टी नहीं है तो, तो फिर माफी है ही है, लेकिन अगर गिल्टी है तो पांच साल की सजा होगी, ये बात बोली गई है। तो जो वन जीरो सिक्स वन है और वन जीरो सिक्स टू वो क्या कहता है? तो जो बीएनएस है, बीएनएस मतलब हो गया भारतीय न्याय संहिता, तो भारतीय न्याय संहिता का सबसेक्शन 1061, सबसेक्शन 1062 वो ये क्लियर करता है कि अगर कोई person, if the person report the incident of death by careless driving to police officer और मजिस्ट्रेट इमीडिएटली, कोई बंदा जो मारकर भागा नहीं है उसने क्या कहा है कि जो इंसिडेंट हुआ है डेथ का, अगर केयरलेस ड्राइविंग के चलते अगर उसने मजिस्ट्रेट को बता दिया या पुलिस ऑफिसर को बता दिया इंसिडेंट के बाद, तो फिर उसको चार्ज किया जाएगा सबसेक्शन 1061 में बजाय सबसेक्शन 1062 के। सबसेक्शन 1062 में मेरे दोस्त यहां पर बोला गया है पांच साल की सजा मेरे भाई। While subsection 106 carries punishment up to 10 year. बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई। 1061 में पांच साल की सजा है मेरे भाई, 1062 जो है इसमें पनिशमेंट 10 साल की दी है। तो बजाय ये बोला कि अगर आपने बता दिया है तो आपको 10 साल की सजा नहीं होगी, आपको 5 साल की ही सजा होगी। और अगर मेरे दोस्त आपसे एक्सीडेंट हुआ, आप उसका इलाज कराने के लिए ले गए हैं, ठीक है, और उसमें आपकी गलती नहीं है तो माफी भी है। ऐसा नहीं है कि मेरे दोस्त दंड लगेगा, दंड तब लगेगा जब कहीं ना कहीं मेरे दोस्त आप गिल्टी होंगे, आप ही के कारण उस व्यक्ति की मौत हो रही है। ओके, समझ में आ रहा है, क्लियर है? तो ये रहा overall session, I hope clear रहा होगा मेरे दोस्त, मजा आया होगा सेशन में। आज का सेशन बड़ा अजीबोगरीब रहा है in context of time, in context of मेरे दोस्त मेरा लेट के पढ़ाना क्योंकि ठीक ना होना, बट कंटेंट वाइज मैं बोलूंगा this is one of my best session. जनवरी 2024 की शुरुआत मुझे जैसे करनी थी उसमें लगभग 70 से 75% मेरा इसमें योगदान है। अभी भी 100% नहीं है, शत प्रतिशत इसलिए नहीं है, कुछ एक जगह मैंने स्टैटिक फैक्ट नहीं डाले, वो मेरे को डालने थे। मेरे को पिचासी क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ा है न्यूज में, तो हमारे पूरे छह दिन की लगभग लगभग सत्तर ही न्यूज बैठी थी, तो ये पंद्रह सोलह जो न्यूज है वो मैंने एक्स्ट्रा बनाई है, तो लगभग लगभग पिचासी हो गई। तो कल के जो एमसीक्यू, मतलब इसको मैं सौ एमसीक्यू करके ही आपको पीडीएफ दूंगा, डोंट वरी। लेकिन हाँ, इतनी जरूर गुजारिश रहेगी कि अगर आपको मेरा सेशन पसंद आया, अगर मेरा कंटेंट पसंद आया, अपने भाई का मेरे दोस्त मेहनत आपको पसंद आई, तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और मेरे साथ सुबह सात बजे जुड़ना शुरू कर दीजिए डेली बेसिस पे। बाकी अगर आपने अभी तक महापैक नहीं लिया, Mahapack is a membership, okay. अगर आप बैंक और इंश्योरेंस की तैयारी कर रहे हो तो आप Bank Mahapack के साथ जाना, सिक्स प्लस सिक्स मंथ का Bank Mahapack थ्री जीरो सेवन नाइन का मिलेगा, ओके। अब आप मेरा नंबर भी लिख लो, eight one two six five eight zero four zero eight. आप मेरे को कॉल भी कर सकते हो अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट है, मैसेज भी कर सकते हो। सिक्स प्लस सिक्स मंथ का Bank Mahapack थ्री जीरो सेवन नाइन का मिलेगा, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ का Bank Mahapack थ्री एट फाइव जीरो का आपको पड़ेगा। Y168 मेरा कोड है, सेवेंटी एट परसेंट डिस्काउंट इस पर आपको मिलता है मेरे भाई। कोड में वैसे सेवेंटी सेवन रहता है, एक्स्ट्रा वन परसेंट डिस्काउंट जो आपको मिलेगा वो कॉइन का मिलेगा। बाकी अगर आपको प्रिंटेड बुक, ई बुक या मॉक चाहिए तो then you can use this code Y168S code, okay. और अगर आप बैंक और इंश्योरेंस के साथ साथ रेगुलेटरी बॉडी की तैयारी कर रहे हो तो वहां पर मेरे दोस्त आपको Bank Mahapack प्लस के साथ जाना होगा। सिक्स प्लस सिक्स मंथ का फोर वन थ्री सिक्स का, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ का सिक्स टू सेवन जीरो का। इसमें सभी फैकल्टी की लाइव क्लासेस की रिकॉर्डिंग, पीडीएफ, ओके, प्लस आपको डाउट रूम मिलेगा, आपके लिए फैकल्टी अवेलेबल रहती है, वो डाउट लेंगी मेरे भाई, ओके। एक्स्ट्रा फैकल्टीज भी रहते हैं, हमें पढ़ाए उसके बाद भी आपको फैकल्टीज मिलेंगे सब्जेक्ट वाइज।
उसके अलावा मेरे दोस्त आपको ये रहेगा कि जो प्रीवियस बैच होते जाएंगे वो भी मिलते रहेंगे, रिकॉर्डेड पड़े रहेंगे और लाइव जो आते रहेंगे टिल वैलिडिटी वो आपको मिलते रहेंगे। टेस्ट सीरीज रहेंगी, टेस्ट सीरीज के वीडियो सॉल्यूशन रहेंगे, डिस्क्रिप्टिव क्लासेस, इंटरव्यू क्लासेस, सब कुछ कंप्लीट मेंबरशिप है। आप Bank और SSC दोनों की तैयारी करें तो अड्डा का महापैक है। Bank की महापैक के साथ अगर आपको प्रिंटेड बुक चाहिए तो चार बुक का सेट मिलता है Bank Mahapack with book kit में, और Bank Mahapack plus with book kit में आपको आठ बुक का सेट मिलता है। ओके, कोड सभी में कॉमन है बेटा Y168। बाकी जुलाई, अगस्त, सितंबर की मेरी ये बुक आ चुकी है current affairs की, आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर की अपकमिंग वीक है, इस वीक में आपको मिल जाएगी। ये टू फोर्टी रुपीज की किताब है, लेकिन जब आप मेरा कोड लगाएंगे Y168S code तो ये किताब आपको वन नाइनटी सेवन की मिलेगी। इसमें शिपिंग चार्जेस, डिलीवरी चार्जेस सब कुछ इंक्लूडेड है। This is my one of my dream batch मेरे दोस्त, जिसमें मैं हमेशा काम करता हूँ। Warrior Pro batch is like a membership, जैसे आपकी Bank Mahapack एक मेंबरशिप है, वैसे ही वॉरियर प्रो भी एक मेंबरशिप है मेरे भाई। इसमें आपको मेरे सारे बैचेस मिलेंगे। अगर आपने एक बार इन्वेस्टमेंट किया इस बैच के साथ तो आपको मेरे दोस्त ये बैच पहले तो पड़ेगा वन फोर नाइन सिक्स का। इसके जो प्राइस है आफ्टर डिस्काउंट Y168 लगा के सेवेंटी एट परसेंट डिस्काउंट। ऐप पे जाओगे ना तो वहां कोड पिचहत्तर परसेंट का होगा, उस कोड को हटाओगे, सेवेंटी एट परसेंट वाला Y168 कोड लगाओगे प्लस कॉइन सेलेक्ट करोगे तो ये फाइनल प्राइस पड़ेगा चौदह सौ छियानवे। बारह महीने तक आपको मेरे सारे बैचेस मिलेंगे, मतलब जनवरी से लेकर दिसंबर तक बारह महीने के current affairs, बारह महीने का फाइनेंशियल अवेयरनेस क्लासेस, जो भी बैच आते रहेंगे, कैप्सूल क्लासेस, स्टैटिक जीके, सब कुछ मिलेगा। ये मेरा सारथी बैच शुरू हुआ है पांच जनवरी से। ओके, कल इसकी क्लास रहेगी ढाई से चार मेरे दोस्त इसकी क्लास रहेगी। ओके, मंडे, वेंसडे, फ्राइडे इसकी क्लास रहेगी मेरे भाई, ठीक है। फाइनेंशियल अवेयरनेस बैच जिनको भी पढ़ना है मेरे दोस्त शुरू कर दो। और एस क्लर्क कैप्सूल हमारा एसबीआई के लिए शुरू हो रहा है पंद्रह जनवरी से। ओके, तो ये जैसे कैप्सूल बैच हो गया, सारथी बैच हो गया, मंथली करंट अफेयर बैच हो गया, स्टैटिक बैच हो गया, ये सब वॉरियर प्रो का पार्ट है। आपको एडमिशन सिर्फ वॉरियर प्रो में लेना है, चाहे आप कैप्सूल बैच पढ़ना चाहते हो, चाहे आप current affairs पढ़ना चाहते हो, या सारथी बैच या फिर स्टैटिक जी के। बात समझ में आ गई? कोड याद रखना अपने भाई का बेटा Y168। ओके, कल मुलाकात करते हैं और बेहतरीन कंटेंट के साथ और बेहतरीन प्रेजेंटेशन के साथ। Bye bye, take care, Radhe Radhe.